हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं लूसेंट सामान निगयान के बारे में आपको बता दें कि हम पिछले लेक्चरों में बात कर चुके हैं भारत के इतियास के बारे में और विस्त के इतियास के बारे में तो भारत के इतियास के बारे में बात कर चुके हैं फि भूगोल के बारे में देखते हैं, भूगोल के नामकरण एवं इस विसाय को तिरात्मिक इस्तर पर विवस्थित सौरूख प्यदान करने का स्रे युनान के निवासियों को जाता है, हेकेटियस ने अपनी पुस्तक जस्त पिरियोडस अर्थाद पित्वी का बर्डन मर्सरप पितम भौतिक तत्यों का क्रमबद्ध समाविस किया, अध्यन के लिए सुद्धन्त विसाय की रूम में भूगोल को उननीस वी सताब्दी में हिमानता मिली, बीस भी सताब्दी में के आरम में भौगोल, मनुस्त और पर्यावायन की पारंपरिक संबंदों के अध्यन की रूम में विक्सित हुआ, इसकी दो विचार धाराएं थी, संभावबाद और निष्चयवाद, इन्होंट बाद में देखेंगे हम लोग, पहले बात कर लेते हैं, बूगो क्श encode की से कहते हैं, झाके ठीयस को, बूगोल की से कहते हैं, याद रखना। वर्थ्मान-हुगोल की से कहते हैं, अलेकजेंडर बॉन हमबोल्ट विवस्तित भूगोल का जना किसे कहते हैं एरे इरे टॉस्थ नीच को और जियोग्राफी सब्रीका तिथम पिस्तावपतों ता इरे टॉस्थ नीच बहुत दिक भूगोल का जना किसे कहते हैं पॉली दोनियम सांस के दिक भूगोल का जना किसे कहते हैं कार्ल ओ सावर घरतिया भूगोल के सस्तापर को रहता है थैल्स वह एन Нेजी मींडर बिश्त के लोग निर्माट को रहता को है इस्ट्रेगु हम का माजजित के निर्मार करता को रहता है यáng स।bble Sn good h को था इस ट्रेव नागे याद रखना मूगोल का जनक हैंक एकेटीज को कहते हैं जेयो ग्राफिक ग्राफिक का सब्सक्रांब्स रिस्तावद ये इजनक पॉलिटुनियम को कहते हैं सांस्क्राइब कार्ल सावर को कहते हैं गर्तिय बूहुल के संस्थाफक थे धैल बाएनेक्सी मेंडर विसका गिलूप का निर्माता है अब हम बात कर रहे थे हैं इसकी दो विचारधाय होती है अध्यन के रूम में तो संभवाद और निश्यवाद तो सबसे पहले बात करते हैं लोग संभवाद के बारे में इसके अनसार मनुस्त अपने परियावन में परिवर्थन करने में समर्थ है तथा वए प्रकिति पिदत अनेक संभवना को अपनी एक्छा के अनसार उपयोग कर सकता है इस विचारधारा के समर्थक थे भूगोलवे तो इसके अनुसार मनुसों की सारे काम परियावाण द्वारा में इतारित होते हैं अताहा मनुस को स्वक्षा पूर्वक कुछ करने की सुतन्तता कम है इस विचारधारा की प्रमुक समर्तक थे भूगोल वेता रेटर रेट जेल अब भूगोल की कुछ परिवासाएं देख लेते हैं भूगोल एक ऐसा सुतन्त बिसय है जिसका उद्देश लोगों को बिस आकासिय पिंडों इस्थल महासागनों जीब जन्तुओं वनस्पतियों फलों तथा भूधरातल के छेत्रों में देखे देखी जाने वाली पितेक अन्दबस्तु का ज्यान प्राप्त कराना है याद रखिए इस टोव्यों ने परिभासा दि बोगोल पित्वी की जलक को स्वर्ग में देखने वाला आभा मैं विग्यान है यह परिभासा दी थी कले बियस टॉलमी ने ठीक है आंगे देखते हैं तीसरी तो भूधर वह विग्यान है जिसमें पित्वी को सुतंत ग्रह की रूम में मानता देती हुए उसके समस्त लक्षणों घटनाओं उसके अ अंता संबंद काध्यन किया जाता है एक कार्ल रीटर कार्ल रीटर नहीं परिवासा भूल में पित्वी के उस बात काध्यन किया जाता है जो मानों के रहने का इस्थान है यह परिवासा दी थी और तर फॉंसन है अब बात करते हैं दो ब्रहामन के बारे में ब्रहामन के बा कहते हैं दूसरे सब्जितों में सुख्षितम अडूओं से लेकर महा काय आकास गंगाओं गिलेक्सित तक की समलित रूप को ब्रह्मांड कहा जाता है ब्रह्मांड की उद्पत्ति के संदर में अनेक सिध्धान्तों का फिती पाधन किया गया जिसमें नम्ने फिर मुख्ष है महा विश्पोतक सिध्धान्त बिग बैंग थिःरी किस ने दि ए जिए लिमेंतियन ने साम अवस्था यह सतत्रेश्टी शिद्धान्त यह इस्थिर अवस्था संकल्पना थेवरी किस ने दी थॉमस गोल्ड एवं हर्मन बोडी ने दोलन सिध्धान किस ने दिया डॉक्टर एलन संडेजाने श्पिर्ती सिध्धान अलफे गुर्थ ब्रहमण की उत्पत्ती के संबन्द में महाविस्पूटर सिध्धान सरवादी मान ने सिध्धान इसका बेल्गियम के खागोल्स खागुलग इवन पादरी एव जोर्ज लेविंतिया ने किया था बाद में रोवार्ट बेगोनियर ने सिध्धान का व्याथ्खा किया वहाविस्पूटर सिध्धान के अंसार आरम में वे बेस अभी पदाश जिसन जिनमें ब्रहमंड बना है अत की स्थान पर इस्थिर्थ जिसका आतन अत्यदेख सूर्चं बतामान तथा घनत अनत अत्यदेख सबके अंदरन के कारण बिन्दों का आकस्मिक विसपूटक हुआ जिसे महा विसपूटक ब्रहमंडीय बिसपूट्ट बिक बैंक कहा गया इस अचानक विसपूट्ट से ब्रह्मंड का द्यास होता है दसकी पावर हाट प्रकास बस मंदाकनी तारों का ऐसा समगू जुद्धुंदला सा दिखाई पड़ता है तथा जो तारा निर्मार पिक्रिया की सुरूरात का ग्यस मुझे मंदाकनी या गिलेक्सी कहलता है ब्राहंड करोणो मंदाकनी um का बना है हमारी पित्भी की अपनी एक मंदाकनी जिसे डोक में कहते हैं या आकास गंगा कहते हैँ मंदाकनी का अश्टी पितिसद्भाद सरफिला है इस मंदाकनी को सबसे पहले गेलीलियों ने आकास ननुका कि सबसे नजदीत की मंदाकनी को देव यानी नाम दिया गया नमीनतम ग्याद मंदाकनी को यह डिवार्थ मंदाकनी अब बात करते हैं हम लोग सौर मंदल की बारे में सूर के चारों और चक्कल लगाने वाले बिमेन ग्रहें ग्रहों छुद्ग्रहों सौर मंदल कहते हैं सौर मंदल में सूर का फिर्वत हैं क्योंकि सर्मंदल के द्रव का लगवक सबैकने सबसे नो सब्से थिवला है सोर मंदल की वलंजाय का सिरोथ ही है बात करते हैं सूर के बारे में सन सौरमंडल का फिधान है एक सूर यह हमारी मंदागनी दुग्द मेखला के कैंद से लगवग 30,000 विकास बरस की दोरी पर एक कौने में स्थित है यह दुग्द मेखला मंदागनी के कैंद के चारों और 250 किलोमीटर 30 सेकंड की गति से परिक्मा करता है इसका परिक्मर का पचीश करोड बरस है जैसे ब्रह्मंड बरस कहते है सूर अपने अक्षपर पूर्व से याद रखिए सूर अपने अक्षपर पूर्व से पश्चिम की और गुंता है इसका मदन भाग 25 दिनों, धुर्वीए भाग 35 दिनों एक गूडन करता है सूर एक गयसी यह गूला है, जिसमें हाइड्रोजन है 71,орыलियम है, 26,5,पितिशन वो अन्य कैसे हैं, अन्य तत हैं, 2,5,पितिशन तो यादर के सूरीं गेसे कि गुल Hang जितमें हमें अज्टमा कि सूर केंद्री भाफ का तालाता है जिसका बाहरी सत्राइब बाहरी सत्थे बात करते हैं diff ब्रहमेंड के बारे में हमारा बदलता द्रिश्टिगों तारम में पितवी को समपूर्ट ब्रहमेंड का कैंद माना ज़्ढ़ा था जिसकी परिक्वाव सबी आकासी फेंड में विबेन एक अपच्छाओं में करते थे इससने भूघ केंद्रिय सिद्धाण कहा जाता है इसका पिती पतन में स्थ इनन्प खागुज सास्त्री किलाडियस टॉलमी ने 140 सिस्भी में किया इसके बाद पॉलेंड की खागुजास्त्री Nicholas Copernicus निया दरसाया की सूर ब्राह्मन्ड के कैंद परिस्तित पर है तथा कैंद तथा गेह इसकी परिक्मात करते हैं अताहा सूर विस्त का ब्राह्मन्ड का कैंद बन गया इसे सूर कैंदिये सिध्धान्द कहा गया 16. सताब्दी में ताय को वे सहाय जोहानेस कैपिलर ने गरही है कप्छाओं के नेमों की खूज की परन्तु इसमें भी सूर को ब्राह्मन्ड का कैंद बाना विस्ताब्दी के आरम में जाकर हमारी मंदाकनी है दुख्दमेखला की तस्वीर इसपष्ट हुई सूर को इस मंदाकनी के एक सिरे पर औस्तित पाया गया इस पेकार सूर को ब्राह्मन्ड के कैंद पर होने का गौरफ श्रमाप तुख्दमाप हुआ अब बात करते हैं आगे दिखते है हैंस वैथ ने बताया कि 10 की पावर 7 डिगरी 10 की पावर 7 डिगरी 10 की ताप पर सूर के कैंद पर चारों हाइड्रोजन नाविक मिलकर एक हिलियम नाविक का निर्माण करते हैं अथा सूर के कैंद पर नापकीय सल्लेन होता है जो सूर की उर्जा का स्रूर्थ है सूर की देपती मान सताय को प्रिकास मंडल कहते हैं प्रिकास मंडल के किनारे प्रिकास मान नहीं होते हैं क्योंकि सूर का वाई मंडल प्रिकास का आउस्वर्शन कर लेते हैं इसे बर्ड मंडल कहते हैं यह लाल रंग का होता है आंगे दिखते हैं लोग सूर गहन के समय सूर के दिखाई देने वाल भाग को सूर के किरिट कहते ही, कورोना कहते ही, सोर किरिट x-ray मुत्सारज़ित करता है, इससे सूर का मुकट कहा जाता है, पूर्ण सूर गहर्ड के समय सूर के पिलिट पुर्चंग पहुंचने में। जाब रखिए, सूर के प्रिकास को पित्वी तक पहुंचने में 8 मिनिट 16.6 सेकंड का समय लगता है सौर ज्वाला के को उत्त्रिय दुरूप पर औरोरा बोरियस बोरी यालिस और दच्छनी दुरूप पर औरोरा और्ष्टिलिस कहते हैं सौर के धब्बे चलते हुए गयसों के फोल का तामान आसपास के तामान से 1500 के से होता है सूर के धब्बों का एक पूरा चक 22 बलसों का होता है पहले 11 बलसों तक यह धब्बा वड़ता है बात के 11 बलसों तक यह धब्बा करता है जब सूर की सत्य पर धब्बा दिखलाई पड़ता है उस समय पिद्वी पर चुम्मिकी यह जंजावत उत्पन होते है इससे चुम्मिकी है सुई की दिशा बदल जाती है ये उन रेडियो, टेलीविजन, विजली चाले मसीन आदी में गड़वर्डी उत्पन हो जाती है सूर का व्यास तेरे लाग सूर का व्यास याद रखे सूर का व्यास है तेरे लाग बाउन बहजार किलोमीटर जो पित्वी के व्यास का लगबग 110 गुना है सूर हमारी पित्वी के से सूर हमारी पित्वी से तेरे लाग गुना बड़ा है और पित्वी को सूर ताप का दो अरभवा भाग मिलता है अंगे वारत कहते हैं सौर मंडल के पेंड के बारे में अंतर अफ्टिये खागोल सास्तिय संग की प्याग सम्मेलन 2006 के अमसार सौर मंदल में मौजूद पिंडों को तीन सेडियों बाटा गया परंपरागत ग्रह परंपरागत ग्रहों में सामेले बुद्ध सुक पित्वी मंगल व्यस्पती सनी अरुण वरुण कौन कौन है परंपरागत ग्रहों सामेल बुद्ध सुक पित्वी मंगल व्यस्पती सनी अरुण वरुण बौन ग्रह कौन कौन से है पिलोटो चैरों सेरस दो हजार तीन यूवी तीन सो तीरल लगू सौर मंदली है फिंड कौन है धूमकेतू उब ग्रह है अन्न चोटे ग्रह बेखवली पिंड है जो निम्न सत्तों को पूरा करते हैं जो सूर के चारों परिक्मा करता हूं उसमें परयागत गुरुत्वा कर्शन बल हूं इससे वह गोल सरूप गहन कर सकते हैं उसके आसपास कचित साफ हो यानि उसके आसपास अन्नक ख़वली पिंडों के अन्यू की प्रयाग सम्मेलन अगस्त 2006 में तै की गई ग्रह की इस परिवास्ता के आधार पर यम पिलूट्टू को ग्रह की सेड़ी से निकाल दिया गया था फैल सवरूप परंपरागत गिरहों की संक्या नौ से गटकर आठ रह गई यम को बोने ग्रह की सेड़ी में रखा मंगल याद रखे आंदर ग्रह में कौन-कौन से सामेले बुद्ध सुकक्त पित्वी मंगल को पातिक ग्रह कहा जाता है किवल पांच को नंगी आखों से देखा जा सकता है कुल आठ गिरहों में से कीवल पांच को नंगी आखों से देखा जाता है जिने में सामिल है बुद्ध, सुक्ष, सनी, व्रैस्पती और मंगल तो नंगी आखों से किने किने नेखा जाता सकता है बुद्ध, सुक्ष, सनी, व्रैस्पती, मंगल आकार के अनुसार गिरहों की ब वरक वैस्पति वह सबसे चोटा ग्रह बुद्धि तो याद रखिए आकार में सबसे बड़ा गया कुव्यान सा है ग्रस्पति सबसे चोटा ग्रह बुद्ध घनत के अनुसार बात करें ग्रहों का घर्ते क्रम में बढ़ते क्रम में तो सबसे कमे सनी यूनेनस वेस्पति नेप्चियून मंगल और सुख शुक एवं अरून यूनेनस को छोड़कर अनसभी ग्रह घूड़न एवं परिक्मर्ण की दिसा एक ही है यादर कि शुक और अरून को छोड़कर अनसभी ग्रहों का गूड़न एवन परिक्मर्ड की दिशार देखी है, अब बात करते हैं वोग, बुद्ध के बारे में, बुद्ध मरकरी, सूर का सबसे नजदीक का ग्रह है, जो सूर निकलने के दो घंटे पहले दिखाई पड़ता है, सबसे छोटा ग्रह है, बुद्ध के पास कोई ओब ग्रह नहीं है, इसका सबसे विस्ष्ट फोड़ है, इसमें चुम किया छेत्का होना, या सूर की परिक्मा सबसे कम समय में पूरी करता है, याद रूखे, प्पर बात करते हैं सुखिख. मेननतो। पित्वी का निकटतम ग्रह है, सबसे चमकीला ग्रह हैं सुक्त। सबसे गरम ग्रह है। साज़ का तार्भी गुला जाता है शुक। सुक्त।ो ग्रह को मोहरद क मौहर व्हद्वों कह जाता है। यह इस एक आखको की और घृतने कि और भगनि ग्रह कहते हैं!?". अब बात करते हैं बैस्पति कि सौन मंडल का सबसे बड़ा गर्य बैस्पति है इसे अपनी दुरी पर चक्कल लगाने में 10 घंटा सबसे कम और सूर की परिक्मा करने में 12 बस लगते हैं इसके उग्रों की संक्या 63 है जिसमें ग्यानी में सबसे बड़ा उगर है पेले रंग का याद रखिए आपको बता दें अभी बढ़कर 79 पर बैस्पति के और सनी के और सबसे जानदा 82 पर तो याद रखिए अभी तल बैस्पति के सबसे जानदा उगरे थे लेकिन अब सनी के और 82 बात करते हैं मंगल की मार्स इह इसे लाल गिरह रेड प्लानेट कहा जाता है इस पितवी के समान दो दुर्व है, इसका कच्छा तली 25 डेगरी के कौन पर जुका हुआ है, जिसके कारण है पितवी के समान जितू परिवतन होता है, इसके दिन का मान अक्च का जुकाओ पितवी के समान है, यह अपनी दुरी 25 गंड़े में एक बार पूरा चक्क लागता है, बड़ा जुआला मुकीम, ओलिफस, मैसी, यहां सौर मंडल का सबसे उंचा परवत, निक्स, ऑलम्पिया, जो मांट एवरिश से तीन गुना अधिक उंचा है, इसे गरह पर है, बंगल कर, अब बात करते हैं सनी की, सनी यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा उग रहे है, इसके उग्रों की संख्या में 40 थी, इसके उग्रों की संख्या 60 थी, याद रखिए, लेकिन अभी टरेंट में 2020 की बात कर रहा है, तो 82 होगी, ठीक है, कुछ नए उग्रे, प्रून लें है, खुझ दिए गए, तो 82 होगी, ओध्यस पती की 89 होगी, ठीक है, तो सबसे जाग सनी का उग्र है, इसकी कप्छा में गूमने के विफ्रीद्दिसा में परिक्मा करता है, अब बात करते हैं, अरुन की बारे में, अरुन, यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा उग्र है, इसकी पोच 1781 में, बिलियम, हारसल, द्वारा की गई थी, इसके चारों और 9 भलें में पाच बलें का नाम अलफा, बीटा, गामा, डेल्टा और एप्सिलोन है, यह अपने अक्षपर पूर्व से पस्चम की और गूमता है, जबकि अंद गरें पस्चम से पूर्व की और गूमते हैं, यह अपने अक्षपर पूर्व से पस्चम की और गूमते हैं, जबकि अंद यहां में दौरे से पूर्व की ऑर होता है यहां जोगा रहते हैं लेता हुआ ग्रय करते हैं लेटा हुगा ग्रह करते हैं इसके सभी उग्रह भी पितवी की विप्रीद दिसा में परिखबन करते हैं इसका तामान 18 डिग्री सेल्सियस है इसके 27 उग्रह जिसमें सबसे बड़ा है टाई टीनिया फिर बात कर रहते हैं वरूर्ण की इसकी कोज 1846 में जर्वन खागोलक जह इसके चारों और अती सीतल मित्थेन का बादल चाया हुआ है इसके 13 उग्रह जिसमें टीटोन प्रमोख है बात करते हैं हम लोग पितवी की अर्थ की यह आतार में पांच बास सबसे बड़ा गिरह है यह सोर मंडल का एक मात्र गया है जिस पर जीवन है इसका विश्वत्य पितवी का विश्वत्य विए ब्यास है 12,756 किलोमेटर थो धूर भी यह ब्यास है 12,754 किलोमेटर पितवी अपने अप्षपर शाड़ेष डिग्री जुकी हुई है इसे भी यह जाद रखना है यह अपनी अप्षपर उपश्च्यम से पूरू याद रखना पितवी अपने अक्षपर पॉस्ट्यम से पूरू 1610 किलोमीटर पिती गंटा की चाल से 23 गंटे 56 मिनट और 4 सेकंड में एक पूरा चक्क लगाती है पितवी की इस गती को घूडन गती या देनिक गती कहते हैं इस गती से दिन रात होते हैं कि पितवी को सूर की एक परिक्मा पूरी करने में 365 दिन 5 गंटे 48 मिनट चाली सेकंड लगभग 365 दिन 6 गंटे का समय लगता है सूर के चतुर दिख पितवी के इस परिक्मा को पितवी की बास्तिक गती या परिक्मर कहते हैं फिद्वी को शूर्व की एक परिक्मा करने में लगें समय को100 वर्स कहते हैं पिदेख100 वर्स कलेंडर वर्स से लगवंख 6 घंटे बढ़ जाता है जिसे हर चोठवी वर्स में लिप वर्स बना कर समय उत किया जाता है लिप वर्स 366 दिन का होता है जाद रुखे, लीबाइस, 366 दिन का हुता है. जिसके कारण फरवही माय में 28 के स्थान पर 29 दिन होते हैं. पित्वी पर रेत परीवतन, इसके अक्चे पर जोके होने की कारण, सूर के साफिक, जिसके इस्तिती में परीवतन, यानि की बासिक गति के कारण होता है. बासिक गती के कारण पित्वी पर दिन्दाद छोटा बड़ा होता है आकार एवं बनावट की दिश्टी से पित्वी सुख्ध के समान है जल की उपस्तिजी के कारण इसे नीला गरह भी कहते हैं पित्वी को इसका आक्षिस की कप्छा के साफिक 662 मुलाव 5 दिगरी का कौन बनाता है सूर के बाद पित्वी के सबसे निकट का तारा है प्रोख शिंगा सेंचुरी जो अलफा सेंचुरी संभू का इवतार है जो पित्वी से 422 तेकास बस दूर है पित्वी का एक मात उप्र है चंदमा अब बात करते हैं आंगे देखते हैं 24 अगस्त 2006 को अंतराश्टिय खागोल बिग्यानी संग की प्याग जग्र राज बैठक में खागोल बिग्यानी के उन्हें पिलूटो को खग्रह होने का दरज़ा फित्म कर दिया क्योंकि इसकी कप्छा बित्ताकार नहीं है और यह बरून गिराय की कप्छा में से होकर बुज़ती है नई खागोल लिए विवस्ता में फिलूटो को बोनों गिराय की सेड़ी में रखा गया अब बात करते हैं चंदमा की बारे में चंदमा को उच्तम पर वतEh लेवनिटी पर वत जो 35,000 पोट पूंचा अल कन दच्छड़ी तरूपर होतad on दच्छड़ी दधुरोपगन को जीवाıt में ग्रह भी कहते हैं चंदमा को जीवास वि कहते हैं चंदमा को जीवास में ग्रह करता है पित्वी से चंदमा का संतावन के इस भाग की कोहीं देख सकते हैं चंदमा का अक्ष तल पित्वी के अक्ष के साथ सुमर के संताव में चंदमा की परिक्मा की होगी 29.53 यानि की 29 दिन 24 गंटे 44 मिनट दो दसमला आठ सेखंड होती है इस समय को एक चंदमा या साइनो डिक मास कहते है नक्षच समय के द्रेश्टी कौन से चंदमा लगवक 27 दिन 27 दिन 27 गंटे 43 मिनट 11.6 सेखंड में पुरह उस्तिती पर होता है 27.25 दिन की एक चंदमा ये पुराना है जितना पित्वी लगवक 460 करोड बर्स इसकी चट्टानों में टाइट टीनियम की मात्रा तेदे की पाई जाती है ओ ग्रह ठीक है चंदमा की अब बात करते हैं बॉने ग्रह भी देख लेते हैं यम कि यम की कौच लोटों की कुर 1937 में किलाड ठामबो नकी थी अगस्त 2006 में इसका नया नाम तेर 1,34,340 रखा एक लाग चोंतीस जार तीन सो चालीस याद रखिए फ्रेस सेरस इसकी खोज इटली के खगवल सास्त्री प्रियाजी ने किया था आई ए यूपी नहीं परिवासा की अनुसार इसे बोने ग्रह की सेडी में रखा गया जहांसे संक्या एक से जाना जाएगा इसका ब्यास गुद्य के ब्यास का एवटे फांच बाभाग है अनुबोने ग्रह में चेरोन एवं दोहजार तेन यूभी 313 एरिस है अब बात करते हैं लगू सौर मंडली हैं पिंड के बारे में छुद्व ग्रह मंगल बैस्पती ग्रह की कच्छाओं के बीच मंगल एवं ब मंगल और बैस्पती के बीच खगोज सास्तियों के अनसार गिरहों के बिसपोटक बिसपोटक के फलसुरूप तोटे टुकड़ों से चुद्ग ग्रह का निर्माड होता है चुद्ग ग्रह जब पितवी से टकराता है तो पितवी के फृष्ट पर विसाल गर्द बनता है मह जाल रखिए फोर वेश्टा एकमात चुद्ग रहे हैं जिसे टंगी आँखों से देखा जासकता है अब बात करते हैं धूम के तू सोर मंडल के छोर पर बहुत ही छोटे-छोटे अर्वों पेंड़ विद्मान है जो धूम के तू या पुच्छल तारे कहलाती है सोर मंडल के छोर पर बहुत ही छोटे-छोटे अर्वों पेंड़ जो धूम के तू या पुच्छल कहलाती है बात यह गैस के वमधूल का संग्रह है जो आकास में लंभी चमकदार पूँच सैथ विरकास के चमकुले चमकिले गोले की रूम में दिखाई देते हैं धूम के हमेशा सूर से दूर होता दिखायए देता है हैै छाह अर्मकान धूम के तू का परिकमट्ड काना है छेत्तर वर्स है अनतिम बार 1986 में दिखाई दिया अंगली बार ये 2062 में दिखाई देगा याद रखिए दूम के तू पिछली बार करभ दिखाई दिया था दूम के तू है हैले हैली नामक दूम के तू 1986 में अब 1962 में दिखाई दिखाई दिता है दूम के तू हमेशा के लिए टिकाव नहीं होते फिर भी पिदिक धूम के तू के लोटने का समय निश्चित होता है अब बात करते हैं उलका के बारे उलका पिकास उलका है पिकास की चंपिनी गारी के रूम में देखते हैं जो आकास में छड़भा के लिए दमकती हैं और लुप्त हो जाती उलकाई चुद्ब्रे के टुकड़ी या धोंके तूम दौारा पींचे चुड़े गए धूल के कड़ होते हैं अब बात करते हैं सोर परिवार की साइडी तो हम बात करते हैं बुध्ध की बारे ऎक ग्रह हो गया ब्यास हो गया परिकमर समय परिकमर समय 6 दिन में परिकमाण समय है सूर्च के चारोंगोर का 88 दिन इसके 1 भी हुगड़े नहीं है सुब पी की बात करें तो इसका ब्यास है 12104 यह अपने अक्श पर परिकमाण करता है 243 दिन और सूर्च के 4 भी परिकमाण करता है 244 दिसमलों 27 दिन इसका भी जीरो उग्र है, एक भी उग्र है नहीं है, पितिवी की बात का है, तो पितिवी का ब्यास है 12756 से 12706 और इसका परिक्मण के अपने अच्छ पर, 23,09 गंटे, परिक्मण इसका सूर के चारों हो, 365 26 दिन, एक इसका उग्र है, ठीक है, मंगल की बात करें, तो इसका इसका भी आसे 6796 ऑपने अपने अक्छ पर, 24,6 गंटे में, और शूर की परिक्मा करता है, 687 दिन में, इसके 2 उग्र है अब द् необходимо बीत की बात करें, तो इसका भी आसे 132,958,9 ये अपने अक्छ पर, 9.9 गंटे में, और शूर की परिक्मा करता है, 11.09 बरस में इसके 63 उग्रह है, याद रखिए, लेकिन 2019 में इसके 89 उग्रह हो गए, सनी की बात करें, इसका अभियास है 120,536, यह अपने अक्षपर गोगा है, 10 दस अबलोग, 9 गंटी में, यह सूर की परीकमा करता है, 29.5 वर्स में, इसके 60 उग्रह है, याद रखिए, लेकिन 2019 में इसके 82 उग्रह होगे, सबसे जाना उग्रह है, अब सनी की होगे, 82, ठीक, और 89 बचे हैं, जर्सकती में, 89 है, बेसकती, अरौन की बात करें, तो इसका व्यास है, इनक्या उग्रह है, 108 किलोमीटर, यह अपने अक्षपर गोणता है, 17.2 गंटी में, इसका सूर की चार उग्रह है, इसके 27 उग्रह है, बरौन की बात करें, तो इसका व्यास है, 49,100 किलोमीटर, यह अपने अक्षपर गोणता है, 17.1 गंटी में, और सूर की फरीकमा करता है, 184.8 बरौन की बात करें, इसके उग्रह है, 13, ठीक, चलिए तो हम लोग देख रहे हैं, बहौन नूसेंट को, इसमें बात करते हैं, पित्वी और उसका सौरिक संबंद, प्रकास बर्स, बैसी काल्प ने रिका, जो पित्वी के फिकासित और आफिकासित भाग को वाठती है, प्रकास चक कहलाती है, पित्वी के परीवेरमड की दिशा क्या है, पश्चिम से पूर, याद रखिए, पित जिस कप्चा में पित्वी सौरिकी परिक्मा करती है, वर देल वित्तिय है, अता तीन जनवरी को सौर और पित्वी के बीच की दूरी आप एक चाकरत कम हो जाती है, जिसे ओप सौरिक कहते हैं, तीन जनवरी को सौर और पित्वी के बीच की दूरी आप एक चाकरत कम हो जात यहां दोरी रहती है 9. 15 करोड मील कर एक इसके विप्रीत ओतरायन की स्थिति की बाद करें तो चार जुलाई को पित्थिवी सूर्थ से कुछ दोरी दूर चली जाती है यह इसे आप सौरिक कहते हैं यह दूरी रहती है 9.45 करोड में तो याद रखिए तीन जन्मरी को सूर और पितवी नजदी होते हैं और चार जुलाई को पितवी से सूर की दूरी बढ़ जाती है वहांगे देखते हैं एफ साइट एफ साइट रेखा ओप सौरिक एप सौरिक को मिलाने वाली काल्पने रेखा सूर के केंद से गुजरती है जिसे एफ साइड रेखा कहते हैं आप चांसों की बात करें लेटिटीट की यह गिलोब पर पश्चिम से पूर्व की और खिंची गई काल्पने रेखा जिसे अंज में प्यदर्सित किया जाता है बास्ता में चांस तरह है जो विष्वत रेखा तो था किसी अन्यस्तान की बीच पित भी के शिए विजल्पने दीर बात्य वड़ने वाली दुरी को दच्णवार्वल को दच्रीए प् GIR दोड़ने खुए सब्सक्रत कते हैं समांतर होती है याद रखिए सभी अक्षांस रेखाएं कैसी होती है समांतर यह दो अक्षांसों के बीच की दूरी जॉन के नाम से जानी जाती है याद रखिए दो अक्षांसों के बीच की दूरी क्या कहती है जॉन दो अक्छांसों के मद्द की दूरी होती है 111 km, भूमत रेखा की उत्तर में 23.5 डिगरी, अक्छांस को प्या करते हैं, करक रेखा करते हैं, जब कि 10.5 में 23.5 डिगरी, अक्छांस को मकर रेखा करते हैं, देशांसर की बात करें, अक्छांसर हो गई, अब देशांसर लॉवी यह गिलोब पर उत्तर से दुर्ष nhi किचते जाने वाली कालपनेक रेखा है याद रखिए आक्छांस पूरप्स से पकश्चम और उत्तर से दुर्ष की जाती है देश्छांतर यह आहीं होति है आक्छांस का समंतर होती है द्रोगों से विश्वत रेखा की और बढ़ने पर देशांतर की दूरी बढ़ती है तथा विश्वत रेखा पर इनकी दूरी के बीच की दूरी कितनी अधिक्तम रहती है एक 111.32 किलोमेटर याद रखिंग विश्वत रीखा पर इनके बीच की दूरी देसंतर रेखाओं के बीच की दूरी 111.32 किलोमेटर रहती है ग्रीन बीच कि वैद साला से गोजनने वाली रेखा को जीरू देशांतर मने गया है इसकी वाई और की रेखाएं पश्मी देशांतर और दहनी और की रेखाएं पूर्वी देशांतर कहला थी देशांतर के आधर पर ही इस्थान का किसी इस्थान का समय गयात होता है दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं गोर्ड गो सुन अंस अक्षांस सुन अंस देशांतर अट्लांटिक महासालर में काटती हैं सक्क्रांती सूर के उप्तरायन और दच्छणायन की सीमा को क्या कहते हैं संक्रांती करक्रांती करक्रांती 21 जून को सूर करक्रेखा लंबवत होता है 21 जून को सूर करक्रेखा साड़े 23 डिगरी 9 में उत्तर में लंबवत होता है इसे करक्रांती सहते हैं याद रखे कितने तारी को 21 June को और 3 गोलाद में 30.23 करक्रेखा पर लंभथ होता है इस दिन उत्री गोलाद में सबसे बड़ा दिन होता है तो मकर संक्राती की बात करे तो 22 दिसंबर याद रखे दो डेटे 21 को करक्रेखा पर लंभथ होता है इसे मकर संक्राती कहते हैं इस दिन दच्छडी गोलाज में सबसे बड़ा दिन होता है तो 21 जून और 22 देसंबर कि ब्रुसो की बात करें एक कॉनोक्स की विशू यह है पितवील का हुआ है इस्तिती है जहां सूर की करने बस्वत रेखा पर लमबबद करती है और सर्वत दिन एवं राद बरावर होते हैं तो यह इस्तिती होती है 22 सेप्टमर एवं 21 मार्च को कि यादर के कर्क संक्राथी कब होती है 21 जून को कर्क रेखा पर लमबद पढ़ती है सूर की क्रिण 22 दिसम्मर को मकर रेखा पर पढ़ती है और विस्वत रेखा पर 22 सेप्टमर और 21 मार्च को सम्कूर पित्वी पर दिन एवं रात वरावर होते हैं इसे किर्मसा सरद विसो और वसंद विसो कहते हैं अब सूर गयहन की बात करें सूर गहन की बात करें तो जब कभी दिन के समय सूर एवं पित्वी के बीच सूर एवं पित्वी के बीच में चंदमा के आजाने से सूर की चमकती सत्य चंदमा के कारण दिखाई नहीं पड़ती पड़ने लगती है तो इसे सूर गहन करती है याद रखे सूर एवं पित्वी के बीच चंदमा आ जाए तो सूर गहन की स्कति होती है जब सूर का एक भाग छप जाता है तो उसे आंसेक सूर गहन करते है और जब पूरा सूर ही कुछ सणों के लिए छप जाता है तो उसे पूर सूर गहन करते है पूर्सूर शूर गह्ण हमेशा आवास्याक होगी होता है चंद गहण जब शूर और चंदमा के बीच याद रखे सूर गहण, सूर एबर पितवी के बीच चंदमा आ जा begंद लेकिं चंद गहणBut शूर और चंदमा के बीच पितवी आजाती है तो पूरी रोसनी चंदमा पर नहीं पड़ती इसे चंद गयर्ण कहते हैं चंद गयर्ण हमेशा पूरिमा की रात्री में ही होता है पितेक पूरिमा को चंद गयर्ण नहीं होता है याद रखें पितेक पूरिमा को चंद गयर्ण नहीं होता है क्योंकि चंदमा पित्वी के कक्षा पत CONT de birds का अंतर होता है जिसके गाईंद चंदमा कभी फित्वी के बाल से नीचे धोजय जाता है एक बश mess Tel रभभती है को लिए फित्वी के उप्षायचित से चंदमाब एक देशांतर रेखा का अंतर होने पर समय में चार मिनट का अंतर होता है क्योंकि पित्वी पस्चम से पूर्खी और घूम रही है कहां से पष्चम से पूर्खी और घुनती है, हलता पूरब की और बढ़ने पर पितेक देसांतर पर 4 मिनिट बढ़ता है, जब कि पश्चम जाने पर पितेक देसांतर रेका पर 4 मिनिट घटता है, अब अंतराश्टिय रेका की बाद करें, अंतराष्टिय रेखा 180 देशांतर को अंतराष्टिय तितिय रेखा कहते हैं 1884 में संपन्र इंटरनेशनल मेरिट डियम कॉंफरेंस में स्थानों पर के कारण परेसार हनो अंतराष्टिय रेखा ऑर्केटिक्सागर, चुकी सागर, वेरिंग इस्टेट और पिषांत महा सागर से गुजरते हैं तो अंतराश्टिये तिति रेखा किनकें से गुजरती है आर्केटिक सागर चुकी सागर वेरिंग इस्टेट वापिसांत महागत सागर से गुजरती है ग्रेन बीच मेरीडियन से गड़ना करते हुए इस रेखा को कि पूर बाले छेत को छेत एक दिन आगे होते हैं और दूसरे सब्दों में इस रेखा से पश्चिम वाले छेत्रों में पश्चिम वाले छेत्रों से बारा घंटे आगे होते हैं जब कोई जल्यान पश्चिमी दिसा में यात्रा करते हुए तिति रेखा वो पार करता है तो उसे एक दिन की हानी होती है क्योंकि इस दिन चेत में समय 12 घंटे पीछे चल रहा होता है जैसे सुमार के बाद रभीवार आना परन्तु यदि जलयान पूर्ट की यात्रा करते हुए तिति रेखा को पार करता है तो एक दिन का लाग होता है जैसे यदि सुमार को यात्रा कारम करता है तो तिति रेखा पार करने पर नएछेत में बुद्ध्वाण का दिन मुसी प्राप्त होगा त्हँचेक्षां घंटराश्टी अंतराश्टी तिति रेखा की समांतर है बात कर लीए ते समय जौन या मानक समय की बारे में 20 को pop-24 समय समय जोनों में विभाजित किया गया इन समय जोनों को ग्रीन बीच मीन टाइम या मानक समय में एक गंटे के अतराल के आधार पर विभाजित किया गया अथक देख जोन 15 डिगरी के वराबंदता है ग्रीन बीच या मत्तर जीरो डिगरी देश अंतर पर है जो ग्रीन लेंड बर नॉर्वे नियम नियन सागर वेटेंड इस्पैन अल्जीरिया फ्रांस माली बुर्की नफासों घाना वर दच्छिड अट्लांटिक समूद से गो जाता है प्तिप देश का मानक समय ग्रीन बीच मीन टाइम से आधा घंटे की गुड़क के अंतर पर निर्धारित किया जाता है मानक समय स्वेक्षा से चैडित या मुत्र का इस्थानिय समय होता है जो ही कि एक डिस्ष्ट या देश के लिए मानक समय निर्धारित करता है भारत साड़े 82 डिगरी पूर्वी देश अंतर ज इस समय को मानक समय मानता है यह ग्रीन विच में मीन टाइम से साड़े पांच गणटे अपना भारत का अता जब ग्रीन विच में दोपहरram के बारब बजे होती है तो उस समय भारत मे साम कि सारे 5 वरुजे हो अब बात करते हैं विश्वत रेखा की बात भावों को कटी बंद केंब के वावी वाव कि नि商 में ए réuss लेश्वत करते हैं एक 10 kun qat ॥ 1 से हैं तीच बैस दीजरी अक्तर यहां पर दो बार शूर्व सीज पर चमकता है जीस भाग मैं मौसम सधेयुगरां कोता है था फिर है दूतरा है उपोषन कटी बन्द हुआ पहले हो गया ऊचन हो गळाया है विश्वत रहे थे तीश डिगरी उंतर और देज़ दिश्व क्षाइर यानिकि तीश डिगरी नौत पर तीश डिगरी शंद वह कोशन कटीवन्द की बात करें 30 से 45 उत्री एवं दच्छडी दोनों अक्छांसों के बीच इस्ते छेट जहां कुछ महीने ताप अधिक और कुछ महीने ताप कम होता है फिर आता है सी तोशन कटीवन्द ये 45 से 66 उत्री और दच्छडी अक्छांस के बीच होता है यह सूर्ज सरी के ऊपर कभी नहीं चमकता है बल्कि उसकी केड़ने तिर्ची होती है यहां तामान हमेशा कम रहता है जादर कि धुर्वी एकटीवन्द तो ये 60 से 90 है 90 डिगरी के मद्दिश्ट जहां ताप अतेंथी कम हो बावर हमेशा बरक जमीई रहती है दोनो अक्छांस में उत्री आ दक्छडी तो ऊश्ड कटी बन्द के अक्छांसों पने विस्पत रहका से 30 डिगरी उत्ता अर 30 डिगरी दक्छडी रहती है उपोश्ड 30 से 45 उत्तिए यहम जक्छडी दोनों में शीतोष्ण 45 से 66 डिगरी अब बात करते हैं भूलों पित्वी की आंतिक सरचना के बारे में पित्वी की आंतिक सरचना की संब्द में बेग्यानिकों में मद्वेद है भूब गर्म में पाई जाने वाली परतों की मोटाए घनत तामान भार इवन वहां पाए जाने वाले विभिन पदार्थों भी परकीती पर अभी भी पूर्ण सहमिती नहीं बन पाई फिर भी तामान दवाप घनत उलकाओं एवन भू कंपिये तरंगों पर आध पितवी के अंदर हिस्ते को तीन भागों में माता गया है भूब परप्ती ऑरन मेंटल केंद्रिय भाग और तो सबसे पहले बात करते हैं हम भूब परप्ती की क्रश्ट की पितवी के उपरी भाग को भूब परपरटी कहते हैं यह है अंदर की तरह चोंतीज किलोमीटर तक कच्छित है क्रश्ट यह मुक्ता बैसाल्ट चक्टानों से बना हुआ है तो याद रखें भू परपटी कि यह अंदर की तरफ पितवी के अंदर की तरफ 34 किलोमेटर तक कच्छित है यह मुक्ता बैसाल्ट चक्टानों से बना हुए इसके दो भाग सियाल और सीशा सियाल में सिलीकन एवं एलुमिना एवं सीमा अक्षेत में सिलीकन एवं मैगनेसियम की भाउनता होती है कर्ष्ट भाग का उसत गनत 2.7 ग्राम पिती सेंटीमीटर क्यों यह पितभी के कुल आयतन का पाथ दसम्मलों 0.5 पिती से भाग घरे हुए भूब पटल की रचना सामगरी की बात करें तो सबसे अधिक ऑक्सीजन 46.8 पिती साथ दूसरी स्थान पर सिलीकन है यह सिलीकन है 272 पिती साथ तीसरी स्थान पर है एलूमिनियम आठ दसम्मलों 0.13 पिती साथ अब बात करते हैं मेंटल की तो उन्ती सो किलोमीटर मोटा याच मुकता बैसाल्ट पत्थ्रों के समोग की चतानों से बना है मेंटल के इस हिससे मेंगमा चमर पाए जाते हैं इसका उसत घंधत कितना है 3.5 ग्राम सेंट्यूमिटर क्यूब सिपांच दसमलों 5 ग्राम 30 सेंट्यूमिटर क्यूब यह पितवी के कुल आयतन का 83 पिती से बाग अंगे रहे हुए है फिर बात कहते हैं कौन राड आसमद्धिता कौन राड आसमद्धिता उपरी क्रश्ट और निचली क्रश्ट के बीच की सीमा चित को कौन राड आसमद्धिता कहते हैं तो याद रगी कौन राड आसमद्धिता कहां पाई जाती है उत्त्री क्रश्ट औ नचली कष्ट पर फिर बाद करते हैं मौह ही मौक से विक डिस कंटिबुटी कर्ष्ट विंध्ल की भी पाई आती है सीमाचित को कहते हैं डलेटी आसमब थिता नपेडी आसमज necesario हो निचली की बीच सीमाचित को रपते कोड की सीमा चित को कहते हैं लेहमेन समब्द्धिता वाह कोड और आंत्रिक कोड की सीमा चित को कहते हैं केंद्री भाग कोड लीगी कें रूकेंद्री वाग कहते हैं कि यह चैड निखेल नेखिरस नेकेल अभरस का बना होता है कन्दिए भाग इसका'mcit 13 खेंट क stub सबस्क्क्राइब यह पित्वी का कुलायतन का 16 पिती सथ है भाग गेरे हुए पित्वी का उसक घनत होता है 5.5 ग्राम 30 cm क्यों उसक तेज्ज्या होती है लगवक्त के 370 km-6370 km के नीचे जाने पर पित्वी के 332 मीटर की गहराई पर तामान एक डिगरी सेल्सियस बढ़ता है पित्वी के स्थलिय छेत्व पर सबसे नीचा च्छित जार्डन में मरत सागर के आसपास सबसे पहले पाइत्थो गोरश ने बताया कि पितवी गोल है यह आकास में सोतंत रूप से लटकी हुई है सर आईजक न्यूटन ने सावित किया कि पितवी नारंगी के समान है जेम से जीन ने इसे नारंगी के वज़ाए नासपाती के समान मतला है सॺगा पितवी की बार्चत्य को मुखताः चार बागू में मार्त सकते हैं इस्थल मन्दल जल मन्दल ही मों पायु मन्दल और जमंदल है कि तुब करते हैं अब लोग स्थल मणदल के आँ पिद्वी की संपूर बाहे परत जिस पर महादीव यह महासागर इस्थलमंदल कहलते हैं, यह महादीव जहां इस्थलमंदल करते हैं, पिद्वी के कुल भाग में मतलब इसमें 29-30 भाग पर जल है वह एकतर स्वरी, पिद्वी के फुल 29-13 भाग पर इस्थल है और 21-13 भाग पर जल है पिद्वी के उत्री गुलादका 61-30 तश्ना दछ्षडीघूलाद के निल्णी निल्णी तश्रेट पनीज़पल में जल का सवह है तो उत्री गुलाद में 61 पर उद्रच्छी गुलाद में 81 पर जल का समराज है पिद्वी के पर अधिक्तम उच्छा ये मांट एवरिष्ट की आर्थ हजार आठ सो पचास मीटर तदहां अधिक्तम गहराई है मेरियाना मेरियाना गर्थ 1100033 मीटर याद रखे मांट एवरिष्ट सबसे उचा है और सबसे गहरा मेरियाना गर्थ इस पिकार पिद्वी की अधिक्तम उचाई एबं अधिक्तम गहराई में लगवग 20 किलोमीटर का अंतर है स्थल मंडल महदीव महदूती है चेत्रों में अधिक मौटी और महा सागरी चेत्रों में आफिक्त शाक्रत पतली है कि चट्टानों की बात करें रॉक्स की पिद्वी की सदाश के कठोर भाग को चठान करते हैं जो पिद्वी की भाहरी परत की सरचना की मूल हो दिकाई हैं उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार की होती है अगने चठान आवसादी और कायांतित्र चठान तो सबसे पहले बात अगने चठान इस्तूल परत रहत कर्थोर शंगनन एवं जीवास्म रहत होती है आर्थिक रूप से यह बहुत ही संपन्दक चठान है अगने चठान इसमें चुमकी लोगा निकल तावा सीशा जरस्ता क्रूमाइट मैगजीन सोना तथा पिलेट नियम पाए जाते हैं बैस साल्ट में लोगे की महत्रा सरवादिक होती है बैसाल्ट में इस चठान के छरण से काली मिट्टी का निर्माण होता है पैगमा टाइट कोडरमा में पाया जाने बाला अभ्यक इनी सेलों में बिलता है जारकंड में अगने चठानी पिंदक मेगमा के ठंडा होकर ठोस अधिभान्थ क touring पिंद अंतर अगने चठाव गतिंद इसवा帶ा में की चटानी पिंद जो औम चर्क्रेंब की डियास है पातालिय जुस्त के नारे के खड़े होते हैं इसका उपरी तर subtle होता है यह हमूह कर देस बनता है युदा बैत हुले नहीं शायुक्तराज अमेरिका के एरादों बेलोतित 40,000 बर्ड क्लिमीटर छेट से अधिक में विस्तित है कनाडा का कोष्ट रेंज बैतलेट इससे भी बड़ा है अब बात करते हैं स्टॉप छोटे आकार के बैतलेट को स्टॉप कहते हैं इसका उपरी बाग गुलाकार रूप में जम जाता है तो इसे लेकुलित कहते हैं मैगमा के तेजी से उपर उठने की खारण यह गुम्मदाकार फोस्पेंड छत्री नुवा देखाई देता है उत्री अमेरिका की पश्चमी भाग में लेकुलित के कई उधारण में थे लेकुलिक बाही वही वहिर वेध श्चमी ज्वाले उओंख की प्रवत का ये अंतर्व बेहदी विती रूफ है तरे लेकुलित जब एगम आग में याद रही को लेकुलित जब लेकुलित दच्छिड अफीका में मिलते है फ्रेप फेकुलित जब मैगमा लहरदार आक्ती में जमता है तो फेकुलित कहते है जब मैगमा भूपरिष्ट के समानतर परतों में फैल कर जमता है तो इसे सिल कहते है इसकी मोटाई एक मीटर से लिकर सैकड़ों मीटर तक होती है जटीस कड़, तर्था जहारकंड में सिल्प आए जाते हैं, एक मीटर से कम मोटाई वाले सिल्प को सीट कहते हैं, अब डाई की बात करें, जब मैगमा किसी लंबबबग दरार में जमता है, तो उसे डाई कहते हैं, जहारकंड के सिंग भूमी जिली में अनेग डाई देख ल च्टानों के बारे, प्रकेती के काड़ों द्वारा, निरुमत छोटी-्छोटी चटानों कि भूम सहते हैं, और बाद के काल में दवाउ या रसायनिक पिति क्क्रिया या अन्य काड़ों के द्वारा परत जैसी ठोस रूम में निर्मित हो जाती है, इन्हे ही आउसाधी इन में बनस्पति एभं चीव जन्तों का जीवास की पाय जाता है इन चट्टानों में लोह हैस हासपेट कुविला सेमें दमराने की चट्टाने पाय जाती है खनेश तेल अवसाधी चट्टानों में पाये जाते हैं आप प्रविश से चट्टानों की दो परत्तों के बीच यदि प्रविश से सेल की परत्त आ जाए तो खनेश तेल के लिए अनुकूल इस्तिती पैदा हो जाती है दामोथर और महांथी तथा गोधापरी नदी वेशनों में आउसाधी चट्टानों में पेला पाया जाते हैं आगरा का किला दिल्ली का लाल किला बलुगा पत्थर नामक आउसाधी चट्टानों की बना हुए ताप दाप एबम रसानी किरियाव कारत अगने एबम आवसाधी चट्टानों से कायांत्रे चट्टानों का निर्वाण होता है अब बात कर लें चट्टानों का रूपांतर तो अगने यह हैं कायांत्रे तो ग्रीनाइड नीस साइनाइट साइनाइट नीज ग्रवो सर्पेंटाइन बैसाल्ट सिष्ट बिटुमिनियस कोईला ग्रेफायर आवसादी चत्ताने हैं ये कायांते चत्ताने सापिंड सापिंड सिष्ट बलुगा पत्तर क्वार्ट जाइट सेल सेलेट चुना पत्तर संग वरव लिगनाइट कोईला एंतोसाइट कोईला कायांते की बात करें दुसेलेट फाइलाइट फाइलाइट सिष्ट अब बात करते हैं लोग जुआलामुकी के बाएब जुआलामुकी भूपटल पर वह प्राक्तिक छेद यादरा है जिससे होकर पितिवी का फिगला पदार लावा राख भाव अन्द गयसे बाहर निकलती है बाहर हवा में उड़ा हुगा लावा सीगी ठेंडा होकर छोटे छोटे टुकडों में बदल जाता है जिससे सेंडर कहते है उड़ार में निकलने वाली गयसों में बास्प का पितिसाद याद रखी बास्प का पितिसाद सरवादिक होता है उड़ार में निकलने वाली गयसों में बास्प का पितिसाद सबसे दिक होता है उड़ार अवदी अनुसार ज्वालमों की थीन प्यक्याल की होती है, सक्रिय जवालंकी, इस्साफत जवालंकी और दुब ऐसांद जवालंकी तो सबसे पहले बात करते हैं, एक्टिव साफ्चय जवालंकी की एक्टिव बॉल कैनू इसमें अक्सर ओध्गार होता रहता है, बर्तमार सुबहर में में 200 सख्राओं 500 इसमैं पिर्मक है इट्ली का इटना तथा सक्रिई-ज्वाला मखियें याद रखिये इटना और इस्टेभबली यह दोनों कहा है इट्ली में मैक्स को डिल्य को त्रीज itt कि इसमें सदा प्ले यस निकलती रहती है जिसके आस पास भाग परकाहसिद रहता है इस कारण इसे जवाल मुखी को भूमद्रि सागर का परकास इत्य स्थम कहते हैं यान रखे रखे इस्टम बॉली भूली बूमंद्रि जिसमें निकट अतीत में उद्गार नहीं हुआ है लेकिन इसमें कभी भी उद्गार हो सकता है इसके उदाराने विसुवियस मुहमध सागर करक करक काटु वा सुन्दा जलड कंड़ फ्यूजी आवा जापान में में फिलीफेंस में रसा Ivan ज्वाला मुखी बैसा ज्वाला मुखी जिसमें इतिहा से काल में कोई उद्गार नहीं हुआ है जिसमें पुना उद्गार होने की संभाव नहीं हो इसके उधारने कोई सुल्टान एवं देम वांधीरान में पूपा मैनमान में किली मंजार वाफिका में चिम्ब राजो इद अदिनी वचैटि सबसे अधिक सक्रेज्वालामुकी अमेरिका एवं एसीया महादीब के तड़ों पर पर लिषते थे ऐस्टेलिया महादीब में एक भी जौलामुकी नहीं चाहिए ग्रेसर बहुत से जौलामुकी छित्रों में उद्धिगार की समय दरारों तथा सुराकों स होका जल्द अथा बास कुछ अधिक उचाई तक निकल नहीं लगते हैं इसे ग्रेशर कहा जाता है ओल्ड फेथ फुल ग्रेशर या या यूएसे के ये येलो इस्टॉन पार्ग में इसमें पिते एक मिनिट उद्गार होता है विस्कुस विस्क का सबसे उचा जो लाउंकी प सब्सक्राणों 6885 मीटर एंडीज प्रवतमालाव में अरजिंटीना चीली देश की सीवा पर इसका सबसे उचा इपर इस्तिसांद ज्वालम की है एक काम का हुआ कि एंडीज प्रवतमालाव पर इसकी उचाई है 6960 मीटर है हम बात करते हैं भूकम के बारे में भूगरव साष्ट की एक बिसेश साखा जिसमें भूकम्बों का अध्यन किया जाता है क्या करते हैं सिस्मोलोजी कहलाता है भूकम्ब का जिस साखा में अध्यन किया जाता है भूगरव की साष्ट की से सिस्मोलोजी कहते हैं भूकम्ब की तीबिता याद रखें भूकम्ब कि तीपिता की मां रियक्टर प्रमाने पर की जाती है भूकम्प की तीपिता मां पने वाला रियक्टर स्केल विकास अमेरिकी विग्यान चार्ल्स चार्ल्स रियक्टर द्वारा 1935 में की गई थी इस स्केल पर 2.0 से या 2.0 या 3.0 की तीपिता कायद हलका भूकम्प होता है जबकि 6.2 की तीपिता कायद होता है सेलेटन यह गती तरंगों से अधिक होती है जिससे यह तरंगे किसी भी स्थार्थ सब से पहले पहुसती है तो है इसंकी वह सक गती है में फिर सेटेंथा के लंबी रगों की नाम सी जाना जाता है इनी थरंगों की को अलब के नम सी जाना जाता है इनका नाम है और वेफ री तो यह तरंगे मुक्टा थ्र भातल तक इसी में तरहती है एक ठोस तरंग है तथा गयस तीनों माध्यम से गुज़ा सकती है इसकी गती रहती है एक दस्मुलाव पांस से तीन किलोमीटर पिती सिकन्द भूकंपिय तरंगों का कोशिस्मोग्राफ नाम के अंत द्वारा रेकांकित किया जाता है इससे इनके बेवार के समंद में निमलेकित तत्र निकलते हैं सभी भूकंपिय तरंगों का बेग अधिक घनत वाले पदार्थों में से गुज गुजनने पर बढ़ जाता है तथा कम घनत वाले पतार्थों में से उल्जनने इल्गत ढ इसने इनरी वयम अब बाद करते हैं के बूपब के उद्भावो उसका कैन्द के जहां से बूप उत्पन उता है उसे बूप का कैन्द के निकट तीन अपकार की तरंगे पहुँछते हैं पित्वी के भीतरी भागों में इस तरंगे अपना-पना मार्ग बदलकर भीतर क्यों आउतल मार्ग पर यात्र करती है भूकंब केंद से धरातल के साथ 11,000 किलोमीटर की दूरी तक P तथा S तरंगी पहुंचती है प्राइबरी सेकंडरी पहुंचती है केंदरी भाग पहुंचने पर S तरंगे लुप्त हो जाती है और P तरंगे आपरवर्तित हो जाती है इस कारण भूकंब के केंद से 11,000 किलोमीटर की बाद लगभग 5,000 किलोमीटर तक कोई भी तरंग नहीं पहुंचती है इस चेत को 6 चेत कहते है अधिकेंद किसे कहते है भूकंब के केंद के ठीक ओपर पित्थविक की सतते पर स्थित बिन्दू गो भूकंब का अधिकेंद कहते है अंतर साग्री भूकंबों द्वारा उत्भनलहरों को, जापानी सुनामी कहा जाता है से विभन्स तलाक्तियों की निरमार की आधा रपस तलाक्तिए मुक्ता प्रकार और मैदान बहसे पहले करते हैं पर उत्पत्ति करते क्या सार पर फिसलोग्पर माउंटन लिक्षान कर lips रव द्रेब दस जाता है, याद रहें नीचे जाता है तत्हां अगल बगल के भाग मुचि उठ जाते हैं तो बिलोग प्रवत कहलाते हैं बीच में धसे भाग को रिप्डट घृती कहते हैं इन प्रवतों के सीज सम्तल तथा किनारे देब्द्र कगारों से सीमित होते हैं इस परकार की परवत के उधारन है बोफ जैस फ्रांस में विलेख फॉरेट जर्मनी साल्ड रेंड पाकिस्तान इसकी सबसी लंबी रिप्ट घाटी जॉर्डन नदी घाटी है जो लाल सागर की बेसें से होती हुई जिंबेजी नदी तक अड़ताली जैसे बेंध्यांचल, सतवोडा, नीलगिरी, वारसनात, राजमहिल की पाड़ियां भारत में सेरा, इस्पैन, गेशा इवंबूटे अमेरिका फ्रह संचित परवत भूपटल पर मिट्टी वालू, कंकर पत्थर, लावा के एक स्थान पर जमा होती रहने के कारण बनने वा परवत है, रेगिस्तान में बनने वाला बालू के इस्तूप इसी तरह के परवत होती है, फिर है बलित परवत, फोल मांटन, ये पित्वी की आंद्रिक सक्तियों से धरातल की चट्टानों के मोड जाने से बंते हैं लायर्यदार परवत होती हैं, जिन पर असंग अखनतिया और अभीनतियां होती हैं, हेमालय, आलपस, यूराल, रोकिज, एंडिज इसी तरह के बलित परवत के उधारण हैं, परवन निर्माण में विविन सिद्धान्तों की बात करें, तो भूस संत्ति का सिद्धान ये गोवर ने दिया, ताफिये संकुचन का सिद्धान ये संपाहन तरंग सिद्धान ये ओंस ने दिया, रेडियो एक्टिव बिटी सिद्धान ये जूली ने दिया, पिलेट बेवरतनी की सिद्धान ये हैरी, हैस मेकेंजी, पारकर, मॉर्गन द्वारा दिया गया थे, बलिक परवतों की निर्मार का आध्वनिक सिद्धान आधा रहते हैं, जहां हारी हमाला परवत खड़ा है, वहां किसी समय में टैथि सागर हुआ करता था, दच्चेट पठार के उत्तर की वो विस्थपन के काड़ा टैथि सागर में बल पढ़ गया और वह उपर उठ गया, जिससे संसार का सबसे उच्छा परवत हिमाला का नि रूटीस की मांट आवू की निकट है गुरू सिखर, जिसकी समद से उचाहिए 1722 मीटर, कुछ बिज़ान अरावली परवत को आफसेट परवत का उधारन मानते हैं, याद रखिए अरावली परवत की सबसे उची चोटी कौन सी है, गुरू सिखर, ठीए, फिर बात करते है पठारों की बारे में, धरातल का विशिष्ट इस्तल रूप जो अपने आसपास के इस्तल से परयावत उचा होता है, तथा सीस बाग उसका सीस बाग चोड़ा होता है, सामान का प्रवत की उचाहिए 300 मीटर से 500 मीटर होती है, कुछ अधिक उचाहिए वाली पठार है, फिट 7800 वो पठार निम्म पकारा रहते हैं, पठार निम्म पकार क्यों थेए, अंतर परवत मालाओ के बीच बने पठार को अंतर परवत पधी पठार, परवत तल और मैदान के वी चुटे सम्तल को भाग को कहते है, महा दूरी भी पठार, जब बिरबी के भीतर, जमान ले सब्सक्राइब करते हैं अब बात करते हैं मैदानों की बारे में 500 फिट से कम उचाई वाले भूप रिष्ट के समतर भाग को मैदान कहते हैं वाले मैदान उने करते हैं अपरदनात्मक मेदान जिस सक्तियों के अपरदन से परकार के मैदान मनने जैसे लुएस मेदान हमा दो कर्स्ट मेदान की चेट वह शुटर का फ़रां के इन नर्मित मैदान कॉटती म हैं समुद्ध तट के निकट इसते मैदान जिनका निवार नदियों के पड़ उनकी पल सुरूप होता है गलेसियल मैदान हिम के जमाव के कारण निर्मित दलदली मैदान जहां के बल बन ही पाये जाते है ते रेखिस्तानी मैदान बर्सा के कारण बनी नदियों के बहने के पल सुरूप इसका निर्माण होता है निच्छिप पात्मक मैदान नदी निच्छिप द्वारा बड़े-बड़े मैदानों का निर्माण होता है इसमें गंगा सतले मिसी सीपी इवहॉंगो की मैदान प्रम अब भिन ने कारकों द्वारा निर्मित इस्थालाक्तियों की बात करने तो सबसे पहले बात करते हैं भूमी का जल द्वारा निर्मित इस्थालाक्तियां तो याद रखिए भूमी का जल द्वारा निर्मित इस्थालाक्तियां है उत्सुद कुवा गीजर घोलरंद डोलाइन कार्ट जील यूगाला पोलिय कंद्रा इस्टेल लेक्टाइड इस्टेल लेगमाईट लेपीज सरवादिक उत्सुक्त कुगा उस्टिलिया में पाया जाता है अब बात करते हैं सागरिय जल्द्वारा निर्वित इस्थालाक्ति सरफ, बेलाचली, तंगरिका, उलेन, होक, लोग, टॉम्भोली, अब बात करते हिम्णत द्वारा निर्वित इस्थालाक्तियों सरग, टार्ण, अरेट, हार्ण, नुनाटक, फियोड, ड्रेमलिंग, कैम आधि पवंद्वारा निर्मित इस्थालाक्तियों की बात करें तो जीवगैन, यारण, इनसेलवर, छत्रग, पिलेया, लेंग्विन, वर्खान, लुएस, इस पवंद्वारा निर्मित इस्थालाक्तियों हैं, अब बात करते हैं समुद्री तरंगों द्वारा, तो समुद्री व इउगा एवासलावियव अब बात हैते हैं बन के वारे प्रेस्ट और शेक्वरतुति आपने पकार किए है कि ऊट्टी ब्रहें सदावाहार बन इस पेकार और विस्वत्तीं रेखिए पृदेस और उठी बालब नि पधिश करने वाले बन होते हैं साल सागवान इबंबास आदिस्तर इस बन में पाए जाते हैं विश्वती है रेखिये बन इन बनों में बैक्छ और जाणियों का मिस्रण होता है जैतून कॉल्ग यहां के मुख बैक्छ है टेगा बनों की बात करें तो यह सदावार बन है इस बन के ब प्रवतियां नुकिली होती है टुन्डा वन यह बरव से ढखा रहता है गर्मी में आप वास या लाइकन रुकते हैं पर वतिया यहां चोड़ी पत्ति वाले संकुधारी रेक्ष पाए जाते अब बात करते हैं घास के मैंदों कि घास भूमियों को तो बार बर्वों में मे परवाजित किया गया गुशने कटिवंदी गहास भूमिया इसे अलग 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 नामों से जाना जाता है जैसे सवाना अफीका में कमपोज ब्राजील लालोस बेनेजोईला अकोलंबिया सी तोशने कटिवंदीय घास भूमिया यहाद रखिए कई वार पूच लेत क्रम लगाने को बज़ाता है की सावाना तहां घास को बोलते हैं कहां की घास को तो याद रखे ऊष्ण कटी बंदी घास, भूमिया सवाना को अफिका में सवाना भोलते हैं घास को कमपूच ब्राजील में लानुज, बेनुजुला, राख को लंबिया, अक सी तोष्ट कटी किसे निम्ने नाम से जाना जाता है तेरी सेकुतराज अमेरिका पकानाडा में पंपास अर्जेंटिना वैल्ड दच्छी डफिका डाउंस ऑस्टलिया इस्टेपी एसिया यूकरेन रूस चीन के मंचूरिया प्यदेश में इस्टेपी गोंते हैं अब बात करते हैं महादीपो के बारे पिद्वी पर भू भाग की सबसे बड़ी एकाई को महादीप कहते हैं संपूर्पिद्वी का अस्तल साथ महादीपों में बटा है इनमें सामेल है एसिया इरो उत्री अधिया दच्छी अमेरिका अफीका ऑस्टेलिया अंटार्टका तो सबसे पहले बात करते हम ल से क्षण सार का यह संसार का सबसे वड़ा महादीब है संपूर्पिथवी का 3030 जंसंख्या यानि कि सरवादी जंसंख्या वालवा महादीब निवास करती तो याद रखें चेतफ़ल में भी एस या सबसे बढ़ा है वा जंसंख्या के परही से पुच्छ बहुत को तुमचरां जांग। पामीर के पठार को विशि की कहते इस यहां की एस यहां विशि का सरवादिक जंशन्या वाला देष चीन भी है चीन के बाद भारत है टी का दूसे नमबरеся और एस यहां में छितफल की दिरिष्ट्टी से सब्से बड़ा देश चीन सबसे छोटा देश चेदफ होका देश कि किसींगापुल में मिस्त sizi सबसे अचछ लंबी नदी यह अधिकत्म ऐरा ही मलत सागर 957 अच्छ कि यहां में फिलीफिन्स दुईप संगुम के पास विसका सबसे गहरा सागरिय गर्थ पिसंत महासागर में मैरियाना गर्थ है ग्यारा हजार जीरो तैंतीस मीटर गहरा है अब मांट एवरिष्ट के से संबंदे कुछ तफ्थों को देख लेते हैं मांट एवरिष्ट का नाम ततकालीन भारत के महा सरविक्चप सर जोज एवरिष्ट के नाम पर रखा गया था मांट एवरिष्ट का नाम ततकालीन भारत के महा सरविक्चप सर जोज एवरिष्ट के नाम पर रखा गया था यादर ना पर बड़ा एवरिष्ट की आउस्तिती का पता लगाया था इन्होंने इसमी तक भारत की महा सरविक्चप सर जोज एवरिष्ट में मांट एवरिष्ट की चोटी 15 कहा जाता है एवरिष्ट की इस्तिती की बात करें तो 86 डिग्रीष्ट से 45 से पूर्वी वाक्षांस की बात करें तो 27 डिग्रीष्ट 69 से 16 से उत्रियत ठीक है परवत्माला की आसपास की विविन इस्तलों की वहस्तत महापन द्वारा निश्चंवन में मांट एवरिष्ट की उचाहिए 8850 मीटर आपकी गई थे नेशनल जीजुग्राफिका सुस इस अफग्राय के उप्योग द्वारा पांच माई 1909 वेगो एवरिष्ट की उचाहिए 8850 मीटर होने की कुष्टी किये मांट एवरिष्ट कुत्तिब्बत में कौमो लगमा बरक्की देवी तथा नेपाल में सागरमाथा ब्रहमांडरी की देवी इसे पिद्वी का तीसरा रुबी कहा जाता है एडमंड हेलिरी और तिंजिंग नौर्गी 1953 में माउंट एवरिष्ट की चोटी पर चड़े थी जूकुत तपाई जापान की पहली महला है जो एवरिष्ट पर चड़ी 1975 में वचंद्री पाल पहली बार बार पहली भारती महला है जो 1984 में एवरिष्ट की सिखर पहुंची है अपा सिर्फा नैपाल के सरवाद उननीस बार आज वेवरिष्ट पर पहुंचने में सफ़ल नहीं अमेरिका के टाम ग्राइट टेकर पहले विकलांग व्यकती थी किन्तिम टांग जो एवेवरिष्ट की सिखर पहुंचे अब बात करते हैं आगे विस्त की सबसे घहरी जील वैकाल जील धरातल से 1940 मीटर गहरी समद तल से 1450 मीटर गहरा इस यह में इसके थे याद रखिए विस्त की सबसे घहरी जील वैकाल जील कहा है आप एसलिए विस्त की सबसे बड़ी जील विस्त की सबसे घहरी जील के आंध्रिक सागर केस्पियंट सागर से 3,001,800 वाग किलो मीटर चेद्व में इसी यह महादेश में इस्तिट इसलिए सबसे अधिक उचाई पर इस्तित खारे पानी की जीन फे गांग जील लग दाग व सबसे अधिक बरसा होती है इससे पहले चेरा पूंजी सरवाधिक बरसा वाला इस्तान था लेकिन आप माउसिन माउसिन राम है जो मेगाले मिस्तित है इस या में विस्क का सबसे लंबा रेल माइग में खड़कपूर पश्चे मंगाल भारत में इसकी लंबाई है दस्सो बहत्तर बहत्तर लंबला पांच मीधर एसिया में विस्का सबसे लंबा रेल प्लेट को अब बात करतें एसिया महादीप में इस्तिचीन विस्का सरवाधिक मचली पकड़ने बाला देस है विस्का सरवा समाचार पत्त पढ़ने वाला देस है ouंगों विसका सरवाधिक डागघर वाला देस है भारत वटन्वा सेBigम härसागर में गरने वाली इसीए कम पर्मुखन दिया है होंगों आमूर सीकांग और यांग टी सीकांग आर्केटिक महासागर में गिरने वाली एसिया की पर्मुखन दिया है इसमें महाना सीध रिदू में जम जाता है लीना ओविल वेनेशी भूमत सागरी है जलवायू के एसिया ही देश है साइफ्रस टर्की इज्राहिल लेवनान एसिया में सर्वाधिक जूट एवं गन्ना उत्पाग देशें किरमसा बंगलादेश भारत गन्ना भारत में होता है जूट बंगलादेश में इस या में सर्वाधिक जल्विद्दूत का विकास होता है जापान में जल्विद्दूत का पूंत प्राइटी यह सबसे घना बसाद्वी पज्यावाद्वी यह सबसे बड़ा रेल्वाइक ट्रांस साइवियर साइवेरियन रेल यह लेनिन ग्रांड से इसकी लंबाई है 9438 किलोमीटर यह सबसे बड़ा रवर उत्पादक वह निर्याद देश है थाइलेंड मलेशिया इंडोनेशिया यह सबसे अधिक टिन उत्पादन देश है मलेशिया यह सबसे गरम नगर है जेकूबाबाद पाकिस्तान में लान सागर में मद्शागर को याद रखिए लाज सागर इवं मुवमद सागर को जोडने वाली नहर है स्वेज सागर एसिया में विस्त का सरवादिक जल्यान बनाने वाला देश क्या है जापान एसिया में विस्त का सरवादिक जल्यान बनाने वाला देश है जापान आर्केटिक आर्केटिक एवं पिस सब्सक्राइब कर6 जापान नागजाकी से कि उस दुव्रा पराप बस आग जाद रखेंगा देशा लकट्ए कंद्था पाकिस्तान अपने सुन द्बॉद मंदिरों के लिए पिसिद्ध है चलिए अब हम बात करते हैं यूरोब के बारे में कौन से यूरोब के बारे में यूरोब महादीब के बारे में काकेसस परवत एसिया महादीब को यूरोब से पित्थक करता है इस महादीब में 46 देश है याद रखें काकेसस परवत एसिया महादीब को यूरोब से पित्थक करता है यूरोब महादेब छेतपल की दृष्टी से ऑस्टिलिया को छोड़कर अनस अबी महादीप हो से चोटा है यानि कि आश्ट्रिया सब से छोटा है उसके बाद यूरोप है यूरोप महादीव इत्लम를 उत्री डुरुप सागर दस्षेण में भूमत सागर और काला सागर तफ्श्ट पैस्ट्ष में अंद महासागर से गिरा हुए है यूरोप का सर्वत से कर क्या है एलवर्ज चार हजा पांच हजार चैसो ब्यालीस मीटर रोस में श्ते थे यूरोप महादीप की सरवादिक महत्पूर नदी है डेनियू इसकी प्लंबाई है दोजार आठसो ब्यालीस किलो मीटर नम्बी और के लिए बुल्गारिया चैक स्लोबाकिया यूगोसलाविया रोमानिया से यूकर बैहती हुई यूक्रेण की सीमा के नेकट काला सागर्स में बिलती है डेनियूग नदी की बात करें यह डेनियूग नदी के टटपर बोड़ा पेश्ट बुखा रिष्ट वेना बिलग्रे किन नरे या रखना यूरोब महादीव का सबसे बड़ा नगर है लंदन जो टैंस नदी तट पर बसा हुँआ है यंग का इध़ो नहीं पेर्स की रागवनी फेर श्रांस की रातधानी फेरिस ब Colonial Parade जाता है इसे फैसन की नगरी भी कहते हैं पैरिस को यूरोप के यूक्रेण गड़राज विसका फिरमों गया हूं उत्पादक देश से जो विस्व का अन्व हंडार या रोटी की डलिया कहलाता है क्या यूक्रेण इटली विसका सरवादिक अंगूर बज्जेतु उत्पादक सबसे मत्कूर रिल्माग है औरियंटर औरियंटर रिल्माग जो फ्रांस के पेरिशनेगर से टर्की कि कुस्तु कुस्तु तुनियाई तुनिया नगर के मद्द तक जाती है छेटपल की दिरिश्टी से विसका सरवाधिक बड़ा देश रूस यूरोब महादिन में इस्तित सेंपैन सराव विसकी सबसे अधिक फ्रांस में बनती है फ्रांस सुरा और संदरियों का देश भी कहा जाता है यूरोब के अधिकास देश को तीन और से सागरों द्वारा घिर होने के कारण महादीपों का महादीप किसे कहा जाता है यूरोब को यूरोब के अधिकास देश इसको तीन ओर से सागरों द्वारा घिरा होने के कारण प्राधीपों का महादीप किसे कहा जाता है महादीपों का महादीप कहा जाता है यूरोप को याद रखना तीन ओर से सागरों से घिरा हुआ है यूरोप के फिल्लेंड यूरोप के फिल्लेंड को जीलों का दिश कहते हैं यूरोप का ब्लेक फॉरस्ट धैन्सोत परवत है इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है यूरोप का भारत कहा जाता है क्योंकि यह भी भारत की तरह किरसी पिदान देश है यह हमाले की तरह आलप परवत ही है इरोब में जल्विद्दूत का सरवादी विकास इटली वस्वेडन में होता है फ्रांस में हाइन याड और नौर्वेगों फ्योड याड तटों का दिस भी कहते हैं इंगलेश चैनल इंगलेश चैनल फ्रांस को युनाइटेट गिंगरम से लग करता है डोवर जल्डम रू से जाने वाली एक सुरंग यॉनाइटेट केंगरम और फ्रांस को जोड़ती है गल्फ श्ट्रीम जल्दारा यूरोप का गरम कंबल के उपनाम से जानी जाती है पूर्जलेंड को एउरोप का खेल का मेंधन का रहता है सुज़ेलेंड को नीदलेंड ने उत्री सागर के साथ बढ़े-बढ़े तटबंद बनाकर समध्द से भूमी पराप्त किये इन तटबंदों को डाइक कहते इस पकार प्राप्त भूमी को पोल्डर कहते हैं विसकी सब सबसे लंबी सुरंग फ्रांस और इटली के बीच मांट विलॉक में बनीवी है 12 किलो मीटर लंगी आलपस परबत का सरवादी विस्तार है स्विजलेंड में यादर ना स्विजलेंड और इटली के बीच ग्रेट शैंट वर्नायड दर्दा मार्ग किदान करता है और टिया इटली की गंगा कहा जाता है अब बात करते हैं लोग उत्री अमेरिका के बारे में उत्री अमेरिका विसकतीस रहा बड़ा महादीप है इसका छित पल है दो इसका छेत पल कितना है दो करोड़ ब्यालीस लाग पच्पन हजार बर किलोमीटर उत्र अमेरिका मद्द अमेरिका एवं केरीबियन सागर छेत में कुल 29 देश है उत्री अमेरिका की को 1492 में कॉलमबस द्वारा की गई थी अताय से नई दुनिया कहा जाता है उत्री अमेरिको 100 nenia वस्ट्मी देसांतरर एका इसering महादेश के मत से गुझरथी अत्री अमेरिका का नाम अमेरिको वेजिरी नाम चाहसी त्री के नाम पर अमेरिका पढाथा पनामा नहर उत्रीन अमेरिका, तथ्ष्ड़ी अमेरिका को जोरती है याद रखे पनामा महर उत्रीन अमेरिका और दच्छडी अमेरिका को जोड़ती है जिससे अन्न तथा पिसांत महास्कावरों कोई भी जहाजों का या ताया सुगम बनता है उत्री अमेरिका का उच्छितम प्रवस्थेकर मांट मेंग के लिए है इसकी मुझाई है 6194 मिटा अनास्का में ही उत्री अमेरिका महादेश में रेड इंडियन और नेग्रो नामक प्रमुक जन्जातिया निवास करती है उत्री अमेरिका के पूर्व तट पर न्यू फाउंड लेंड की दच्छडी पश्च्छिमें तट ये वाकू ग्रेंड बैंक कहते है या मत्स से पालन का प्रमुक कहते है से अध्राजब अमेरिका के डच्छडी पूर्वीततकम मेक्सको की झाड़ी पाल चलने वाले जवाँ आद अधानों टार्डव कहला ऊत्री अमेरिका की शीतोश्ण घ्रीका के भास की मेंदानों को क्या कहता है तो सेयुक्तराज अमक्रा का डिसो में सरवादिक कागज उत्पादत करने वाले डेश सहेरि major अमेरिका का मेक्षो विस्व में सरबादिक चान्दी उत्खनित करने वाला देश है कनाड़ा बुड बुफेलो नेशनल पार्क के ने कनाड़ा बुड बुफेलो नेशनल पार्क विस्व का सरबादिक बड़ा पार्क है जो उत्री अमेरिका में उत्री अमेरिका महादीम विश्य का विख्यात मक्कामंडी सहीपतुरा जमील के सैंट लुईज नगर में इस्तित है सहीपतुरा जमील का स्टू डॉम्ज गुंबज विश्य का सरवाधिक बढ़ा गुंबज निवॉर्क में इस्तित अमेरीकन मुजियम आप नेचूरल हिश्ट्री विश्य का सब से बड़ा और अजयागय घर अजयाइफ घर रहें उत्री अपर बैस्ति तीज सभी से बड़ी ताजी पानी की जील है स्वाज आ में इस्प्री जी वा में से तेमी खाल के पयुआ है वाली जील को ग्रेट प्रिया जल्पेपाथ ईरी तथा ओंडरियो जील की मद्दिस्तित है करनाड़ा एवं USA किसी मापक उत्री अमेरिका के पूर्वी तटपन लिब्राडोर ठंडी जल्दारा गल्फ इस्ट्रीम गरम जल्दारा हो गयती है क्याद रखिए उत्री अमेरिका के पूर्वी तटपन लिब्राडोर ठंडी जल्दारा गल्फ इस्ट्रीम गरम जल्दारा गयती है विसमें ग्यहों की मंडी के नाम से विख्यात नगर है वेनीपेग जुकनाड़ा में उत्री अमेरिका के दो अंतर परवतिये पठारे कोलोरेडू पठा और मैक्सिको का पठा रोकी परवत की से सेरा निवादा खोष्ट रेन और सेदा मांदे फिले मुद्देव के लिए कैलिफॉनिया का लॉस एंजेश नगर विसफिसद है उत्री अमेरिका की प्रमुक्त जातियों की प्रजातियों की बात करें तो रेड इंडियन मैक्सिको में नीग्रू पश्चमी दूइप में ह है कर के अमीरिका अकराष्टियां विदान लृइश टॉन पार्क कि सेथ अमीरिका में हिस्तित एरिजोना तावां पधन के लिए पिसे दिखाने में सावी खान सहुक्तराज एक सोने को दिखाने लौ इस्टेक घॉड में सनसार में इस फ़से बड़ा थिखान आन्में कणाड़ा में शीलों और सागरों में जवी बरक परih उतार दिया जाता है यहां बायुगान बिलू हिल, ग्रीन हिल, नामक पहाडियां सहिकतराज अमेरिका मिचते थे, हवाई दूइप समोव, सहिकतराज अमेरिका की राधधानी, होनलू, वाहू, वाहू, दूइप परिस्ते थे, पनामा नहर दो बंदरगार हैं, कोलन और पनामा, जनसंग्या भी दिरुष्टी से, अब बात करते हैं, अगर्ष्टडी अमेरिका की बाकर्णे मार्खारण, equivalent, प्रिष्टितः इस्वाहूं, haga пx, इसमें 15 देश हैं, भूमद दैका परिष्टीन अपृ देश हैं, एक्वार्दोर, कूलंबिया, ब्राजीर, ब्राजी, तिन देश हैं याद रखे एक्वाडोर कॉलंबिया ब्राइड दच्छडी अमेरिका में पेरू बोलिविया सीमा पर इसका सबसे रिख उंची नौकाइन जील है टीटीका का याद रखे टीटीका का पेरू बोलिविया सीमा परिस्तित है दच्छडी अमेरिका में इसकी उचाई ह 3811一Annet दच्छी रच्छी अमेरिका करे कि विराजील में बहने वाली अमेजन नदी दिशम अपवाय है चीद की दृष्टी से पिथम नदी है नील नदी है वैसे तो और अमेजन है अपवाय की दृष्टी से आंगे देखते है बेने-जोइला में केरू नदी ओरी नीव नदी का की सायग नदी है पर एंजल नामक जन्हा विसका सबसे मुचा जन्हां कौन सा एंजल दच्छिन अमेरिका में चीली अर्जेंटीना सीमा पर विसका सबसे उचाथ ज्वालम की ओजेस डेल सलाडो 6,868 मीटर एंडीच परमसमाला मिश्ते थे आंगे देखते हैं इस महादेश के बॉलिविया राजी की राध्धानी लापाज विसकी सबसे अधिक उचाई परिस्ति राध्धानी है बॉलिविया देश की राध्धानी लापाज विसकी सबसे अधिक उचाई परिस्ति राध्धानी है इस महादेश का सबसे बड़ा नगर है रियो डिजिनरो ब्राजील में दच्छडी अमेरिका, गोळा, ब्राजील और पेटू कॉनिया के भठार रिखत natuur दच्छडी अमेरिका के अरजैंटीना में विस्तित घास के मैदान को पंपास करते हैं अर्जेंटीना में घास के मैदान को पंपास करते हैं दच्छडी अमेरिका के बनों में रवड, सिंकोना, चंदन, कार्नोबा, आदिवस्तु में प्राप्त थी दच्छडी अमेरिका में अर्जेंटीना सरवादिक सूरज मुखी के बीज उत्पादित करता है विसमें इसका दूसरा इस्तान है ग्योंगी चंदाकार पेटीवी अरजंटीना में इस्तित है दच्छिन अमेरिका में ब्राजील सरवादिक कोको उत्पादक करता देश है विसमें इसका दूसरा देश है दच्छण अमेरिका के व्राजील 10 में सरवादिक को अफी उत्पादन करने मालत में दच्छण अमेरिका में ब्राजील सरवादिक सुयावी उत्पादक देश से विसमे इसका दूसरा अस्तान है दच्छन अमेरिका में ब्राजीन सर्वादिक मैगचीन उत्पादक देश है विसमेस का तीस रहस्तान है चुकी का माता तावा खान तावा की खाने दच्छन अमेरिका की एंडीच परवत पर 3000 मीटर उचाई परस्थ है दच्छन अमेरिका की सरवादिक मक्हा उत्पादक देख डिर ब्राजिल है सरवादिक प्षब तेल उत्पादक देख वैजोला और कॉलंबिया तरसा सरवादिक ताबा उत्पादक देख चिलि एंडीज परवत की सबसे उची चोटी है एकांग का गुगा जिसकी उचाई है 6960 मीटर एंडीज विसकी सबसे उची लंबी परमत माला है यह लगवक सत्ताई 7200 किलों मीटर लंबी है एंडीज के उत्तर पश्चम में आटाकामा मरुस्तल इसते थे दच्छ अमेरिका के मद्दवर्थी भाग में विराजील के कहवा के भागों को फजेंडा कहते है अरजीटनेडा के विसाल पसुफार्मों को एक्टासिया और यहां के पसुफालकों को गुवाकू कहते है पसको अर्जेंटीना का इह थे बिस में कहवा का पथ व्राजील है और विसमें कहवा की मंडी कि सा ओपादु है डच्छ इन अमेरिका का मखीम नरियात करने वालग्त प्रमुक yard देर शेंटास कर्द पतन है प्र फर्मुक पतन अरजेंटीना का प्रमक का प्रमुक का पास- सबसे बड़ा विसका सबसे बड़ा मास निर्यादक देश है अरजेंटीना दच्छडी दच्छन अमेरिका का वह इस्तान जहां जाड़ों में बलसा होती मद्ध चीली दच्छन अमेरिका का उट मरुष्टल पेंटागोनिया है द्राजील का सांटोस बंदरगा कोफी बंदर कि नाम से जाना जाता है दच्छन अमेरिका के सरवादिक नगरी का देश है उरोगवी चलिए तो अब भात कर लिदेंबो अफीरिका के बारे में एसिया के बाद इसका दूसरा सबसे बड़ा महादीप कौन सा है अफिरिका जो जब्रालिटर जलसंदी के द्वारा साहारी फिगमेग पिगमी कांगो बद्दू सहारा मुलिष्टर में मिलने वाली पिर्मुक आदम जन जाती है कि पुरुसमेन गुसमेन पिगमी बद्दू विस्व का सरवादिक गरम इस्थल अल अजीजिया लीविया अफिका विद्द में ही इसके थे यहां आप तक का सरवादिक तामान 136 डिग्री फॉरहनाइट या अंठावन डिग्री सेल्सिया तेहरे सेप्टमबर 1922 को रिकॉर्ड किया गया था विस्व का सबसे लंगी न अफिका की कांगो नदी विश्वत रेखा को और लेमपू नदी मकर रेखा को दो बार काटती है तो क्या है अफीका की कामगों नदी विस्वत रेखा को लेंपों को नदी मकार रेखा को दोवार काटती है या अफीका का जो हांस वर्ग नगर विसकेग तर्मुक स्वड़ोत पादक नगरों में से एक है अफीका का ट्रांस वाल चित जेवरा जेवरा वो जिराफ जानवरों के लिए विख्याते हैं अफीका का उसन घासा घास के मैदानों को सवाना कहा जाता है सीतोस घास के मैदानों को वैर्ल कहते हैं अफीका का सबसे लंबा रेल मार्ग है कैब काहिमा रेल माय जो दच्छिड अफीका गड़राज के कैब टाउन नगर सी मिस से कि काहिरा नगर तक जाती है मिस में स्वेज नहर है जो लाल सागर और भूमद सागर को जोड़ती है इस नहर का निर्माण 1879 में किया गया जिसके कारण यूप से भारत आने में 7000 किलो मीटर दूरी की बच्चत होती है इसकी लंबाई है 168 किलो मीटर में से द्वारा 1956 में इस नहर का राष्टी कर दिया गया अफीका के कालाहारी मरूस्तल में सुतर मूर्ग नामक चडिया मिनती है अफीका के कैम्परिले खान में बिस का सबसे वड़ी हीरे की खान है विस का सबसे विसाल हीरा 3106 करेट को दच्चे अफीका के प्रिमियर खान से जन्वरी 1905 को सर्थामस कुली नान ने खो जा था इसका नाम कुली नान हीरा रखा गया अफीका में विस का सबसे विसाल मरूस्तल सहारा मरूस्तल यह 84 लाग बर किलोमीटर इस्ते थे चाड जील मरूस्तल में इस्ते प्रमुक जील है अफीका में अभी सीनिया का पठार बदच्चडी अफीका का पठार इस्ते थे दच्चड अफीका के जोहांसबरक को सवर्ड नगर केमरले को हीरे हो का नगर कहा जाता है अफीका में सरवादिक चाय उत्पादित करने वाला देश कीनिया है अफीका में सरवादिक जैतून उत्पादित करने वाला देश है ट्यूनिसिया इस्टैनली जल्पिपाद कांगो नदी पर और विक्टोरिय पर पाद जामबजी निदी पर इस्ते थे निल लदी का उधगम इस्तल विक्टोरिया जी ले निल लदी का उधगम इस्तल गाय विक्टोरिया जी आस्वान बांध निल लदी पर इस्ते थे निल लदी पर बसा सबसे बड़ा सहर है काहिरा दच्छन अफिवका के छेदिसों अंगोला वोट्षवाना मोजांबिक तन्यानिया जंबीविया और जिम बंबे जंबंबे को फ्रेंट लाइन स्टेट्स या सीमाबती राज कहा जाता है हार्न आफ अफिवका अफिवका के पूर भाकु कहा जात है इसमें मुक्रूब से इत्वोपिया सोमालिया जीबूती नामक देश आते हैं भूमद्रेका परिस्तित अफिवका महादीप देश के गेवून कांगुगर्कंत उगांडा रवांडा केनिया सोमालिया आदिया एंट वर्स वेल्लियम विसका हीरा का सबसे बड़ा प्क्य सिर्वजात्नगर है जोहेंस्वाइख अफिका के प्रमुक छोर्टो देश है मिस्तों ओल्ड कोिनाम से जाने जाना जाने वाला देश है घाना अफिका में सीशल नामक पौधे से जूट पर्दा होते हैं अफिका को अंधममहादीब कहते हैं क्कि हैं आर्थिक सामाजिक उद्दोगिक सांस्किति और सिच्छा के छेत में काफी पिछड़ा हुए अफीका में सरवादिक जंसिंग वाला देश है नाइजीरिया अफीका का सरवादिक नगरी का देश है लेविया इस महादी में नाइजर नदी को ओम तेल की नदी का जाता है एक जल्विद्दोग सकती की संभावे चमता सबसे देख इसी देश में किली मन जारू किली मन जारू पूरवी ढलावरों पर कहभा की किरसी चगा जन्जाती द्वरा की जाती है अब बात करते हैं ओस्टेलिया के बारे में और आश्टेलिया की कोज एवेल तसमान ने 1642 में की कप्तान कुख 1759 में ने की थी इस महाधिम में 22 देश है और आश्टेलिया के मूल नवासियों एवोड एवोड चीन्स कहते हैं और नीवगनी के भी टारेयर जलसंदी है और आश्टेलिया की पिर्मों की परवसेंख लाएं ग्रेट डिवाइड रेंज है इस परवसेंडी और महाधीब का सर्वों से करें कुसी कूल सेयों सिको जिसकी उचाहिए 2228 मीटर आश्टेलिया की विश्व विख्यास होने की खान है काल गुल गुली और कूल गार्डी सब्सक्राइब महरीनों का फिर मुवकुत पादिक देश है यह विश्व में सरवादी कूल ने रियाद देश रही है और टेलिया भेड़ पालन केंद्रों पर काम करने वाला महिदूरों को जेकाम जेकास के नाम से जाने जाता है और और श्टेलिया के दच्छेड पूर में इस्तितथ नि-उजी लेंड को दच्छेड का वेटन कहा जाता है और श्टेलिया का झाल-" अश्टेलियाई ट्रांस कांटिनडेंटल रेल मार्ग है जो फरत से सिड़नी की बंदिश्टित है और इसमें सरवादिक वॉकसाइड उत्खनन करने वाला देश है जस्ता आयस उत्वादिक करने में और इस्तान विसमें तीसरा है न्यूजी लेंड में एमू और कोका वर्रा नमकशी पाये जाजे है और इसमें पूर् सब्सक्राइब करने वाला देश है सबसे बड़ा सब यह सबसे छोटा महादिप है यादर की ऑस्टिलिया जो दच्छडी बुलाएल मेचते थे ऑस्टिलिया के उत्त्री छित का मैदान है कारपेंटिया का मैदान कहलाता है इस महादिप का प्रमुक मरुस्तल है गेप्सन और विक्टोरिया ऑस्टिलिया की फिर्मों को तपादक देश है न्यू साउथ वैंज और विक्टोरिया ऑस्टिलिया महादिप के को दा लेंड ऑफ गोल्डन फ्लीज लेंड ऑफ कंगारू या प्यासी भूमी का देश कहा जाता है ऑस्टिलिया महादिप को दा लेंड वृप पंगारू क्या सी भूमी का देश कहा जाता है यागर किया है हम बात कर लेते हैं हमलों विभिन महादीपों में विसेष्ट महादीप है सबसे बड़ा देश, सबसे छोटा देश महुदी में, सबसे उच्चा परवद, सबसे लंबी नदि मोह गायंतम बिंदू, ठीक है, बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं, अफी का महँदी, तो इसका सबसे बणा देश है सुडान, सबसे छोटा देश है मेयोटो यहां की सबसे उची चोटी है अफिका की माउंट कली मंजारों ठीक है यहां नदी है नील नदी किली मंजारों की माउंट कली मंजारों की उचाई कितनी है पांच हजार आठ सो पंचानों मीटा यहां गहनतम बिंदु है गहराई में असाई जील 156 मीटा अंटार्ट टीका यहां की सबसे उचा चोटी है बिल्सन मासिफ पाँच एक्सो चालीस मीटर बेंटल प्रेंच सबसे गहरा यहां है दोगजार आठ सो त्रीपन मीटर फिर एसिया तो एसिया का सबसे बड़ा देश है चीन माल्दी पर सबसे चोटा माउंट एवरेश्ट यहां की सबसे चीज चोटी है आठ आठ सो पचास यहां की सबसे लंबी नदी है और डीड़ सी जैड़ सी सबसे गहरा बिंदू है यहां 307 मीटर अब बाग करते हैं और ऑस्टेलिया ऑस्टेलिया सबसे बड़ा देश से इसमें और लिया मादम में नोरू सबसे चोटा है मांट को सी उसक यहां का सबसे हुचा चोटी है परवच चोटी 2128 मीटर मर्णी यहां की नदी है आवर जील यहां सबसे गहरी है 16 मीटर अब आप करते हैं यहो महादीप की रूज सबसे बड़ा देशाद में वेटीगन सीटी सबसे चोटा है मांट एल्वर्स यहां की सबसे उची चोटी यहां का गहन्तम बिंदू है 28 मीटर अब बात करते हैं उक्तरी अमेरिका तो कनाडा सबसे बड़ा देश में सेंट पीरे सबसे छोटा देश हैं मांट मेंकेले मेंकेले यहां की सबसे उची चोटी है 6194 मीटर मिसोरी यहां की सबसे नदीव पढ़ी है और डेव बेली डेथ बेली यहांकि सबसे गहनतम बिन्दु है च्यासी मीटर अब बात करते हैं दच्छेड अफी अमेरिका तो विराजी सबसे बड़ा देश है सबसे चोटा है यहांकि सबसे मुच्छी चोटी है ओजस्ट डेल सलेडो अमेजन नती सबसे बड़ी है वाल्ड्स पैने नियागी गहनतम बिन्दु है ठीए अब बात करते हैं हम लोग जल मंदल के पर हैं संपूर्ण पित्वी का तीन मट्टे चार वाग यानी की 71 पिती सद भाग जल मंदल का विस्ता है पित्वी पर रोपस्ते जल की कुछ मात्रा का जल महासागरों में जो खा रहा है जल रासी का मात 2.5 भाग की स्वक्ष जल या मेठा जल है महासागर जल के दो मत उनकुन है तामान और लवड़ता है जल मंदल का वह बड़ा भाग जिसकी कोई निष्चे सीमा ना हो महासागर कहलाता है सबसे वड़ा महासागर है कौन सा है फिसांध महासागर यादर की समुद्ध समुद्ध किसे कहते हैं जल मंदल का सभूधrão है वैंगिस रखम व्यूहत क्याहा बागा जो तीन तरफ जल से घ्राहा हुआ हों और एक तरफ महासागर से घ्राहा समुद्य कहलता है हैज्ञ Nord के खारी के छ समुद्य के के बीच होता है जाद रखीए सामानदतार महा साघरी जल करता हमाद 5 डिगरी से 33 डिगरी साघर में अलकी सागर के वह सबर्सकरा इंतरब पिस्सांथ महांगा अधिक होता है लवड का लवडता को पिती हजार में ब्यक्त करते हैं समुद्य जल की ओसर लवडता 35-पिती हजार होती है समान खारेपन बाले रेखाओं को मलाकर खीची गई रेखा को सम लवड रेखा गयते हैं आई सु हाइप हाइड लाइन सबसे अधिक लवडता पाई जाती है याद रखें बीस से चालीस उत्री अक्षांस में और दस से तीस दश्चडी अक्षांस के मद्द सबसे अधिक लवडता पाई जाती है तुर्की को तुर्की की युवान जील की में लवडता सबसे अधिक थैख है ती सो तिस तीस पिती है यह यह जाती है यागर की वान चील तुर्की महन गाई वोट सपार्ट सीज वाले समुद्री प्रवत को गाई वोट कहते हैं पिसांत महासागर में गवाद वीप के समीब इस्तित मेरियान गर्थ सबसे गहरा गर्थ है इसकी लगबग लंबा है क्यारा किलो मिलत यानि ठ्यारा में 11,033 मीटर इसे चेलेंजर गर्थ भी कहते हैं तो कुछ मेटे तत्ति भी देख लिए रेटो, रीको ये 8,392 में है अट्लांटिक महासागर में है पष्च्छ्छिव दूइप समोर में रोम से 7,255 किलो चेंगवन मीटर है दच्छेडी अट्लांटिक महासागर में सॉनडा, सॉनडा 8,102 में पूर्बी हिंद महासागर में जावा दूइप के पास है, सोल के से कहते हैं, जलमगन उन उत्धान को का हुए भाग जहाँ चल की गहराई छिचली होती है, सोल कहलाता है, यह प्रिवाल से बना नहीं होता है, ग्रेट विरियर रेफ, विरियर रीप यह उस्टिलिया के कुईस संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भीती है, यह प्रिसांत महासागर में इस्तित है, प्रिसांत महासागर, यह है अपने सललगल समुद्धिके, साथ धरातल का एरवटे तीन भाग ढखता है, इसका छितफल है, सूले करूर, अंठावन लग, सूले करूर, संतावन लाग, 23,7 इसका आगति के से है छित्रो घकार, यह प्रिसांत महासाकर की आगति के से है द्रोजा करूर, अवन छितफल संपूर, इससना छित्फल से अधिक है, इसका छिज है, बेरिंग यल नमरू, और प्र आधार अंतार्क्या महादीक पर है, गुह मदरे का पर इसकी लंबाई है, इसके पश्चिम में एसिया तथा ऑस्टेलिया महादी पूरम में उत्तरी और दच्चडी अमेरिका तथा जट दच्चड में अंटार्ट टिका है महादी पर वाल भीतिया पिसांत महासागर की पिरमुक पिसिष्टा है इस विसांत महासागर में कूल मिला कर 2000 से भी अधिक दबीप है किसांत महादत सागर का केलिपोनिया की खाड़ी भी पिसिद है इसके बैसिन की उचाहिए उसत गहराई है तरसो मीटर साथ हजार तीन सुटर फिर बात करते हैं अटलांटिक महासागा यह संपूर संसार का छटा भाग है इसका छेटपल है आठ करूर 29,63,800 किलमीटर जो पिसांद महासागा से सब्सक्राइब याद रखिए अटलांटिक महासागा की बात करना इसके पस्ट में दोनों अमेरिका तथा पूरब में एरोप और अपीका जच्छन में अंटार्ट क्या उत्तर में ग्रीन लेंड हर्स मत्पूम विसिष्टा है वालिटिक सागर्स उत्तरी सागर्स मगनतर इस महासागर की सबसे महत्पून विस्ष्टा है मत्द अटलांटिक कटक यह उत्तर में आइसलेंड से दच्छन में बोबेट दुए तक लगवग 14,000 किलोमीटर लंबा है तासा 40,000 मीटर स्वरी 4,000 मीटर पूचा है यह जलमगल कटक है तो भी इसकी अनेक चोटियां जल स से उपर चोटे-चोटे दुए करूब धारन के लिए आजोस पाई को दुए कैव वार्दी दुए इसकी फिर्मों को दारन है सबसे तीकी चोटी भूमत रेका के निकट शेंट पॉल नावग दुए समूप के है दच्छडी अटलांटिक्स महासागर में बर्मूडा आधिक चोडा है जांग टैली ग्राफिक प्थार के नाम से पुकारा जाता है याद रखें टैली ग्राफिक पठार किसी पहाझाता है अटलांटिक महासागर में मुहम्मद रेका की निकट रोमांस गंबीर इसे दो भागों में बातता है उत्री भाग दॉल्पिन दच्छनी भाग चलेंजर कटक कह लिए अट्लांटिक महासागर की तटो के साथ ग्रेफिन की काड़ी अडशन की काड़ी उत्री सागर वाइटिक सागर मेक्सको की काड़ी कि हुमद् गरीवयान सागर मत्कुन हैं अब बात op सब्सक्राइब कमा की कि इसके उत्त्र उत्त्र में असीय100 adultender महादी पूर्में औस्टेलिया महादी पश्च मैं अफीक का महादी यह एक अर्द महासागर है इसका पुल्चे छेट भले साथ परोड चोंतीस लाग पच्छी सजार पांसों बरक्री मीटर यह एक तरफ से प्रसांत महासागर से और दूसरी तरफ से अब बात कर लेते हैं लुक्त झालिये चल धादिव। महासागरिय जल्दार है एक निश्चित दिसा में बहुत अधिक दूरी तक महासागरिय जल की एक विसाल जल लासी के तुर वाह को महासागरिय जल्दार कहते हैं यह दो पिकार की होती हैं गरम जल्दार है और ठंडी जल्दार है तो सबसे पहले बात करते हैं गरम जल्दारा दोश्न और ओब धुर्वी ए कटी बंदों की ओर बहने वाली जलधाराओं को गरम जलधारा कहते यह प्रया भूमत रेखा से धुर्वों की ओर चलती है इनके जल का तामान मार्ग में आने वाली जल की तामान से हदिक होता है जिन छेत्रों में चलती है वहाँ का टामान बढ़ा जिती है ठंडी जल्धारां की बहहते है प्रया दुर्वों से घुमत रेखा की ओर चलती है इनके जल के तापमान राश्टे आने वाले जल के तापमान से कम होता है, पताय धाराएं चिछे दोंसे चलते हैं, वहा का तापमान घाटा देती है, उत्री गोलात की जल धाराएं, अपनी दायूर, दच्छडी गोलाद की जल्धाराइं अपनी बायोर प्रभावित होती है कोरिया लिस यह कोरिया कोरियो लिस बल की प्रभाव से होता है महसागर यह जलधागरां के संचन की सावानविवस्ता का एक माग प्षिद अब बाद हैं इस ही वाग में गाहते हैं इस भाग में धाराओ के प्रुवाहें के दिसा मानसुनी पवन की दिसा के साथ बढल जाती है गरम जल्दा रहा है ठंडे सागरों की हो, ठंडी जल्दा रहा है गरम सागरों की हो, बहने लगती है, बात करते हैं पिसांत महासागर की जल्दा रहा है, कौन सी, पिसांत महासागर की जल्दा रहा है, पिसांत महासागर की गरम जल्दा रहा है, ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं उत्त्री विश्वतिय रेखा जल्दा रहा गरम जल्दा रहा है देख रहा है पिसांत मासा विखी गरम जल्दा रहा है फरे क्यूरो सीओ की जल्दा रहा है फरे उत्त्री पिसांत जल्द प्रवाय अलास्का की जल्दा रहा एलीडो एलीडो जल्दा रहा सुसिमा की दख्ष्णी विश्वत रेखिय जल्दारा पूर्भी आस्टलिया की जल्दारा और विपरीद विश्वतिय रेखा की जल्दारा अब बात करते हैं प्रसांत अहासागर की की जल्दारा फिर बाद करते हैं अटलांटिक महासागर की गरम जल्दाराओं के बारे में तो इसमें बुत्तर विस्वतिय रिखिये जल्दारा, फिलोरीडा जल्दारा, जच्छडी विस्वतिय रिखिये जल्दारा जराजी जल्दारा विपरीद विश्वतिय ग्रीनी जल्दारा इरेमिंगर की जल्दारा फिर बात करते हैं अट्लांटिक महासागर की ठंडी जल्दाराओं की लिबराटूर की जल्दारा बेंगो एल्ला की जल्दारा कनारी की जल्दारा पूर्वी पुर्वाइब पर बात करते हिंद महात्रागर की गरम इवन इस्थाई जल्दारा है दर्च्डी विस्वतिय किया जल्दारा है मोजांबिक की जल्दारा है अगुल हास की जल्दारा है हिन्द महासागर की ठंडी एवं इस्थाई जल्दारा है पश्चमी और स्टेलिया की जल्दारा हिन्द महासागर की कीर्श में काली मांसून की जल्दारा गरम एवं परिवयतन सील जल्दारा है एवं सीत काली मांसून प्रवाह की ठंडी एवं परिवयतन सील जल्दारा है ब यहां गल्फिष्टिम कणारी उत्री विस्वतिय धाराओं के चक बीज इस्तित्सांत जलचित है इसके तड़ पर मौटी समत्री घास तेथी है इस गास को पुर्टगाल भाता में सारगेसम कहते हैं जिसके नाम पर ही इसका नाम सार्गेशु सागर रखा गया है, सार्गेशु जड़ विहीन घास है, सार्गेशु सागर छेतपल लगवग 11,000 अबर्टी मिता है, सार्गेशु सागर को सरपतम इस्पेयन के नाविकों ने देखाता है, सार्गेशु सागर को महा सागरिय मरुस निव फाउंड लेंड पर ही समुद्री मचली पकड़ने के लिए पिसाथ पिसिद्रिस्थान ग्रेंड बेंक है इस्ते थे गरम इवं ठंडी जल्दारा है जहां मिलती है वहां तलेंग टन नामक घास मिलती है जिसमें उस इस्थान पर मत्स अध्यव अत्यदिग बिक्सित होता है जापान की निकट की वरों सीवों की गरम जल्दारा और वोई सीवों की थंडी जल्दारा की मिलने से यहां घना गुहासा चाया रहता है अब बात करते हैं जुआरवाटा की चण्дमा इवान औम सूर की चंद्दमा एबं सूर की आकरृषन सक्तियों की पार साग्रीय चल की उपर अठने औरू गिंडिने को जुआरवाटा कहते हैं साग्रीय more और औरू अगै बढ़ने को जुआरण के साग्रीय जल्दिग क spillीढ़ए को नीचे गिरकर पीछे लिठ तो अपने को किया कहते हैं बाता कहते हैं। चन्दमा का जवार उत्पालक बल सूर की अपद्द्ध की अपयक्छा दूगना होता है क्योभी ये हैं सूरी की तुला में पिद्धिक अधिक निकट रहे। ऑमा अस्या और पूरिमा के दिन चंदमा सूर एब पृतवी के एक शीद में हुते है अठा इस दिन उच्छ जूर उत्वन होते हैं दोनों पप्वक्षों की सम्त्मी अश्टमी को सूर और चनवा, पित्वी के केंद़ पर सप्नकोड बनाते हैं, इस तिति में सूर और चनवा के आकरशन वाल एक दूसरी को संतलित करने में प्यास करते हैं, अता इस दिन निम्ने जुआर उत्मनुते हैं, याद रखिए पित्वी पर पिती इसस्थान पर पित दिन बारे घंटे 26 मेंट के बाद जुआर आता है जुआर के आने के छे घंटे तिरे मिरेट बार भाट आता है जुआर पिती दिन दो बार आते हैं एक बार चंदमाक्या करस्ण से दूसरी बार पितिवी के अपकेंदिये वलके कारण सामेन तो जुआर किती दिन दो बार आता हैं दो इनलेंड के 73 पर सॉंट के वय जुआर पिती दिन चार चार वार आते हैं यहां दो बार जुआर सी events यह वर, providing साघर से को प्र आते हैं महा साघर यहीiane सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं बायू मंदल को देखते हैं पित्वी को चारों होर से घेरे हुए बायू के विस्तत फैलाओ को बायू मंदल कहते हैं बायू मंदल की उप्टी परत के अध्यान को बायू विज्ञान करते हैं और निचली परत के अध्यान को रितु विज्ञान करते हैं टिव एरोलोजी और मेट्रोलोजी आयतन के अनुसार बायू मंदल में 30 मिल के अंदर विवेंडे गैसों का मिस्टरण इस पकार है नाइट प्वाइंट जीरो थ्री दसम्लाव जीरो तीन प्तिचत वह आरगन है जीरो दसम्लाव दसम्लाव त्रीपन तेरानवे पितिशत ठीए बात करते हैं वाई गंडल में पाये जाने वाले कुछ महत्कूर्ण गैसों के बारे में नाइट्रोजन सबसे जाना पाई जाती है अठत्र दसम्लाव जीरो साथ पितिशत इस गैस की पितिशत महत्रा सभी गैसों से यह देखे याद रखे नाइट्रोजन की उपस्तिती के कारण ही बायुदाव पवनों की सक्ती तथा प्विकास के प्रावर्त इस गैस का रंग का कोई रंग गंध अथवस्वाद नहीं होता है नाइट्रोजन का सबसे बड़ा लाव यह है कि बस तूओं को तयजी से जलने से बचाती है। यदि बायुंडल में नाइट्रोजन ना होती तो आग पर नियंतर रखना कठेन हो जाता है। नाइट्रोजन अब बात करते हैं ऑक्सीजन के बारे में दूसरी जैसे है ऑक्सीजन यह अंडपदार्थों के साथ मिलेकर जल लेगा काल करती है ऑक्सीजन ऑक्सीजन के अभाव में हम इनन नहीं जला सकते हैं अगर ऑक्सीजन वो पस्तित नहीं है कहीं तो हम इनन का पेवब नहीं कर सकते हैं यह हुर्जा का मुक्सिरोत है यह गेस बाइवंडल में 64 km की उचाई तक पहली हुई है यह परंदू 16 km से उपर जाकर इसकी मात्रा बहु का विस्ता है 32 km के उचाई तक है यह गेस सूर से आने वाली विक्रण के लिए परागम तथा पितिवी से परावर्दित होने वाले विक्रण के लिए आपरागम है पता है यह कांच घर या पौध्या घर विभाव के लिए उत्तरता है वो बाइवंडल के निचली परत को ग 3-0 मात्रा में मिलती है यह सूर से आने वाली तेज प्रावर्दिक विक्रण के लिए 10 uchar Ihr्ग मेटर की उचाई तक हैंदर के lag वेई हो जो़न में कम्ड़न कीमात्रा में कमी होने सिस्थ की प्रावर्दिक रहgate मात्रा में पृत्वी कर जैसे बियानक बीमारियां जासे सकती है अगर उजान बाईंमदल में उपस्तित ना होती था एल तो और फिलती हैं कि बिभाण के त्र Jewish किनष Ci बिवारियां से बचाती है आयों प्यत्रों कि अतरिक बाईंमल में बास्प नहुत कर भी में उपस्तित होते हैं आकास का रंग लीला आकास का रंग नीला धूल कड़ की कारण ही दिखाई देता है जलवास सूर से जलवास सूर से आने वाली सूरिया तब कि कुछ भाग को आउसेशिस कर ले दिये तथा पित्वी द्वारा विक्के रण उस्सुमा को सजवे रखना इस पे कारिया के एक बल का काम करता है जिससे पित्वी ना तो अत्यदि City घंडी होती है। जलवास के संधना से वृश्टी होता है। बायूमंदल में जलवास जबसे अधिक परिवर्तल सील तथा आसमान वित्रन वाली गैस है। पिद्वी किताब को बना रखने के लिए उत्तरता ही है, CO2 एपन जलवास, ठीक, अब बात करते हैं, भाई मंदल की सर रचना के बारे में, भाई मंदल को निम्न परतों में माटा गया, जोब मंदल, ट्रोपो स्फियर, समताब मंदल, एट्राट्रोपो स्फियर, ओजॉन मंदल, ओजॉन स्फियर, आयान मंदल, आयनो स्फियर, और बाहि मंदल, एक्सो इस्फियर, ठीक, तो कौन कौन से है, जोब मंदल, समताब मंदल, ओजॉन मंदल, आयान मंदल और बाहि मंदल, सबसे पहले बात करते हैं, जोब मंदल की, जोब मंदल की, यह माई वंदल का सबसे निचली परत है इसकी उचाई धर्मों पर 8 km वो विस्पत रेकर पर 18 km जो मंडल में ताबमान की गिरावट कि इदार है पिती 165 मेंटर की उचाई पर 1 degree Celsius अत्वा 1 km की उचाई पर 6.4 degrees Celsius होती है सभी मुख बायू मंडली ये घटना है जैसे बादल आधी वर्सा इसी मंडल में होते हैं जो मंडल में इस मंडल को संबहन मंडल भी कहते हैं क्योंकि संबहन दारा है इसी मंडल की सीमा तक सीमित होती है इस मंडल को अधो मंडल भी कहते हैं तरह सम्ता मंडल सम्ता मंडल की उचाई है 18-32 किलूमीटर तर इसमें ताप समान रहता है इसमें मौसमी घाटनाय जैसे आदी बादल की गर बिजली कड़क धूलकड जलवास आदी कुछ नहीं होते हैं इस मंडल में बायू यान उड़ाने की आदर्स दसा पाई जाती है तो याद रखे मौसमी घाटनाय सभी जो मंडल में पाई जाती है सम्ता मंडल में बायू यान उड़ाने की आदर्स दसा होती है सम्ता मंडल की मोटाई धर्वों पर सबसे अधिक है कभी-कभी विश्पत रिका पर इसकाम लोग हो जाता है कभी-कभी इस मंडल में विश्च पेकार की मेगू का निर्माण होता है जिसे मुलाब मेग कहते हैं ओज्वन गैस की बारे में बात करते हैं तीखने है ओज्वन मंदल धरातल से 32 km से लेकर साठ किलोमीटर की मत में ओजौन मंडल है इस मंडल में ओजौन गैस की एक परत पाई जाती है जो सूर से आने वाली फरावेगनी केड़ों को अवसोसित कर लेती है इसलिए इसे पितवी का सुरक्षा कबच कहते हैं सुरक्षा का बच किसी कहते हैं पितवी का ओजौन मंदल को या ओजौन गयस को ओजौन परत कुंडश्ट करने वाली गयस है ओजौन परत की मौटाई नापने में लापसन एकाई का प्योग किया जाता है इस मंदल में उचाई के साथ तामान बढ़ता है पित्ती एक किलो मीटर की उचाई पर तामान में 5 डिगरी सेल्सीयस की बिद्धी होती है अब बात करते हैं आयन मंदल इसकी उचाई 60 किलो मीटर से लेकर 640 किलो मीटर तक है यह भाग कम बायूदा तथा परावेगनी किरोनों द्वारा आयनिकेत होता है इस मंदल में सबसे नीचे डिलियर, सिल्प, लॉंग रेडियो विब्स, इभम E1, E2 और F1, F2 परतों से सौट रेडियो विब्स परावर्तित होती है जिसके फ़ल पर रेडियो टेली विजन टेलीपॉन रडार आदी की सुग्धा परावत होती है संचार उगर इसी मंदल में अवस्तित होती है फिर भाख मंदल की 5 भी चैसाचालीस किलो मीटर से उपर के भाख खुबाह मंदल कहते हैं इस कोई उपरी सीमा निर्धारित नहीं है इस मंद है अब बात करते है तक पहुंचने वाले सवर्विक्रम को सूर्या करते है यह उज़र लगू तरंगों के रूंम में सूर से पित वी पर पहुंचते हैं वाहरी सीमा पर सूर से टिंटी और संटी मीर्ट läh भर 1.54 कि owner 수드 प्राप्त होती है की सट्रीप राप्त होने सुरिया तपकी तंप प्रावर्दिक की जाने वाली सूरिया तब की मातरा के बीच का अनुपाद एलबीडू कहलाता है वायूमंडल गरम तथा ठंडा निम्न विदियों से होता है विक्रण किसी पिदात को उसमा तरंगों वे संचाल बारा सीधे गरम होने को विक्रण कहते हैं उधार्म ता सूर स प्राप्त होने वाली करणों से सूर तथा उसका वायूमंडल गरम होता है यही एक मात ऐसी फिक्रिया है जिसमें उसमा बिना किसी माध्यम के सूनने से होकर भी यात्रा कर सकती है सूर से आने वाली करणों लगू तरंगों वाली होती है जो वायूमंडल को बिना अधिक ग विक्रण कहते हैं। भॉमिक विक्रण अधिक लंबी तरंगों वाली करने होती है। जिसे भाई मंदल मुग मतार से अउसोसित कर लेता है। अताहा भाई मंदल सूर से आने वाली सौर विक्रण की अपेच्छा भॉमिक विक्रण से अधिक गर्व होता है। फिर बात करते हैं हैं दोसारे संपर्ग में आती है तो अधिक ताममान वाली वस्तु से कम ताममान वाली वस्तु कि और उश्मा प्रभावित होती है उश्मा का विवार तब तक चलता रहता है जब तक बस्तु उश्थ टाममान यह जर सा ना हुजड़ 他 नहीं वाज़ों कोुछालक हो संक्राइब को कि लिए कम यसान होती है न करते हैं संभन्ख किसी गैसी अेम स्था वस्ता आथ्वत्पृ तमध अवस्ता के इक भाग से दूसरे भाग क्यों उसके अडूंगों द्वारा उस्मा के संचार को संभन कहते हैं यह संचार गेसी यह तथा तलल पदार्थों में इसलिए होता है क्योंकि उसके अड़ों के बीच का संबंद कमजूर होता है यह फिक्री यह ठोस पदार्थों में नहीं होती है जब बाई मुंडल की निचली परत भौमिक विक्रण अत्वा संचालन से गरम हो जाती ह तो उसकी वायू फेलती है जिससे उसका घनत कम हो जाता है घनत कम होने से वह हलकी हो जाती है और उपर उठती है इस पेकार वायू निचली परतों की उसमा को उपर ले जाती है उपर की ठंडी वायू उसका स्थान लेने के लिए नीचे आती है और कुछ देर बाद वह भी की गरम हो जाती है इस पैकार संवहन पिकिया दवारा वायुंडल कि रमसा नीचे से उफर गरम होता रहता है वायु वंडल गरम होने में यह मोख के भूमी का निभाती है संवहन अब बात करती है अभी पुहन इस पिकरिया में उस्मा दिशा में रिष्धानानत्र होती है गरं वायू राशिया जब ठंडे दाकां में ढहला जाती है तो उने घरम कर देथी है इसते उश्व का संचार में-प्छांसिया च्याज कित्रों से वह जो आकरों सिह ये चित्रों तक भी होता है वाईयू द्वारा 25 की-बन में तर भीत्रों में उस्वा का संस्टार करती हैं अब बात करते हैं सम्टार रहा क्या हैं वह कल्पित कल्प्रेखा जो सम्वान ताम्मान वाली रहा हैं को वो ताबमान भी लगवग एक जिसा ही होता है जल और इस्थान पर ताबमान भिन होती है अता तटों पर सम्ताब रिखाए आकस्मात मुड़ जाती है दच्छणी गुलाद में जल भाग अधिक है और वहां पर ताबमान संबंदी विसंताए कम पाई जाती है इसके विप्रि सम्ताब रिखाओं के वीच की दूरी से ताब विवड़ता कानुमान लगाया जा सकता है यह सम्ताब रिखाए एक दूसरे के निकट होती है तो ताब विवड़ता अधिक होती है इसके विप्रित यह सम्ताब रिखाए एक दूसरे से दूर होती है तो ताब विवड़ता क कम यहां पर कम मुलती संसार के अधिकांद शित्रों में जनबरी और एवं जुलाई में कि महिनों में नियुर्तम अथिकतम ताम्मान पाया जाते हैं यही कारण है कि ताम्मान बिसलेशन के लिए बहुदा यही दो मेन्य को चुना जाते हैं कुम जातला है है कि अधिक तथा नियूंतम तावमां की अंतर को ताव मतवते हुद वार्शिक तााब नौसर जिसक पिकार दिन तथा रात की तामां में अंतर होता है उसी पिकार जिता Lagun वी नतर होता है अताहा किसी स्थान के सबसे गर्म तथा सबसे ठंडे महीने के मध्यमान की अंतर को वार्षिटाप अंतर करते हैं विसमें सबसे अधिक बार्षिटाप अंतर 55,5 degrees Celsius ,Syveria में बर्भ वर्भो यास्द नामा की थानप का है किसी वी स्थान विसे के अंतर को ताभी ये विसंगती कहते हैं अब बात करते हैं वायू अंडलिये दाव और पवन वायू राजियां वायू दाव सामाने दिशाओं में समुद्ध तल पर वायू दाव पारे के 76 सेंटीमीटर या सास्सो साथ मिलिमीटर उचिए इस थमद्वारा पढ़ने वाले बाला दाव होता है वायू दाव बैरोमीटर से नहाद रखें बैू दाव कि से नहां पा जाता है वायू दाव ककृस्म की बार कि सम्धाब रेका किसी कहते हैं वह कल्पित रेका जो समुद्धितल के वराबर घटाए हुए समान बायुदाब बाले स्थानों को मिलाती है सम्धाब रेका कहलाती है वाई मंदल को मांचित पर सम्धाब रेका द्वारा दर्साया जाता है दूरी के पिती एकाई पर दाप प्रवड़ता देती है जब सम्धाब रेका एक दूसरे के पास होती है तो दाप प्रवड़ता अधिक होती है परन्तु जब सम्धाब रेका एक दूसरे से दूल होती है तो दाप इवरता काम होती है अब बात करते हैं और अविसकारकों के यही देख लेते हैं पारद बाइओ डाप मापी है नफू द्रब बाइवा दाप मापी है तो लुशियन विडाई है इसके अविसकारक सेल्सियस धर्मामीटर इसके एंडर सेल्सियस केस आधिता मापी डीसुसर इसके अब इसका रखें अब बात करते हैं इत्वी के धरालप़र पर चार भायुमद्दाव कटीवंद्द होते हैं विश्वत ये रेखिये निम्नबाई दाव यह बेटी भूमद्रेका से याद दख्षडी अक्षांसों के बीच है यहां सालों भर सूर की केड़ने लंगवक्त पड़ती है जिसके कारण तामान हमें सा उचा रहता है इस कटीवन्द में धरात तलिये छेतिच पबने नहीं चलती बलकि अधित तामान के कारण बायों हनकी होकर उपड़ कोटती है और समभनी धाराओं का जनम होता है इसलिए इस कटीवन्द को सांत कटीवन्द या डोल डर्म कहते हैं विस्वत रेखा पर पितवी के गूडन का बेग सबसे अधिक होता है जिससे यहां पर अपके अंदरी ये वलसरवादिक होता है जो बायू को पितवी के पेश से परेधकेल दिये इसके कारण भी यहां पर बायू दाप कम होता है अब बात करते हैं उपोष्ण उच्छ बायू दाप की तो यह उत्त्री तथा दच्छडी गोलाड में क्रम सा करक रेखा और मकर रेखा रेखां से 35 डेगरी अप्छांसों तक उच्छ दाप पेटियां पाई जाती हैं यहां उच्छ दाप होने की दो कारण है विस्वतिय रेकी गटिवन से गरम होकर उठने वाली हैं वायू ठंडी और भारी होकर करक तथा मकर रेखां से 35 डेगरी अप्छांसों के बीच नीचे उतरती हैं और उच्छ बाय दाप उ प्रतित हो जाती है जिससे वहां पर उच्छ बायुदा उत्पन होता है तो विस्वत यह विस्वतिय रेखा से विस्वत रेखा से तीस से 35 अक्छांसों के मत दोनों गुलार में उच्छ बायुदार्ण की पेटियां उपस्तेते हैं इस उच्छ बायुदा बाली पेटियों को अस अक्छांस कहते हैं तीस डिग्री से 35 अक्छांसों के मत गुलार में उच्छ बायुदार्ण की पेटियां उपस्तेते हैं इस उच्छ बायुदार्ण बाली पेटियों क्या कहते हैं अस अक्छां से इसका कारण है कि मद्यव में मद्यव में यूरोब में खेते के लिए पश्मी दुरीब समूव में पालदार जलयानों से लाग कर घोड़े भीजे जाते थे तो रहा इन जलयानों को इन अधिक अक्छांसों के वीच वायू सांत रहने के लिए कारण आंगे बढ़ने में वीच निम्न वाईधाप की पेटी पैतालाइस दिग्री टीन गष्ट्री तथा दचरी अक्छांसों से क्रमसा आरंकितिक प्रतों के बीच निम्न गृ Watchावी प्तीय दुर्वी एं दाप दुर्बी यह उच्छ बायू दाब तो असी विग्री उत्री अक्षा तथन तश्छ दुर्ब तक उच्छ दाब की पीटियां पाई जाती है अब आप करते हूं बेंड पवन के बारें ं पितवी के धरातल कर बायूदाब में छेटे विसमता के कारण हवा उच्च बायूदाब छित से निम्न बायधाप छित की ओर बहती है चित बूप से इस गती सील हवा को पवन कहते हूं उर्द्वाधर देशा में गती सील हवा को बायुधार कहते हैं यदि पितवी स्थिर होती तो उसका धरातल समतल होता तो पवन उच बायुधा बाले चित से सीधे नेमने बायुगाद बायुदा बाले चित की और समता प्रेखाओं पर संखोण बनाती हुए चलती है परन्तु बात में कृस्तिति यह है कि पित्वी अपने अक्षे पर उड़न करती है और इसका धरातल समतल नहीं है अत्ता पहुन कई कारणों के प्रभाव दिन अपनी दिस कृड़न के कारण पवने अपनी मूल दिसार में पिच्छे पित हो जाती है इसे कोरियलेस बल कहते हैं इसका नाम प्रांसिसी विग्यानिक के नाम पर बढ़ा जिसमें सबसे पहले इस बल की प्रभाव का बड़न 1835 में किया इस बल के प्रभाव धीन उत्री गोलाद में प लेली नियम द्वारा भी समझाए जा सकता है इस नियम को यह अनुसार यदि कोई व्यक्ति उत्री गोलाद में पवन की और पीट करके खड़ाया हो तो उच्छवा दाव उसकी दायूर तथा निमने दाव उसके वायूर होगा दच्छडी गोलाद में इसके ठीप विप्र पर उसकी दावन की बाता है एnes तर नियुक्ति गोलाद में पावन की वह अनुसार ऄर स्थानियाख नमें श्तत छह vast पर के बर्स भरावन चलने वाली सुप पिछलेताल पवन कहते या इस्थाइ पवन कहते इस थाइस फवन छ पवनने एक बायू बहार पवन हो से इनकी दिसा पश्चिम दिसा के कारण पशुगा पवने कहा जाता है पशुगा पवनों का सरफस्ष्ट विकास 40 से 65 डिग्री दच्छडी अक्छांस के मंदूर पाय जाता है जहां इन अक्छांसों को गरचता 40 के चंड 50 चीकता 60 कहा जाता है यह सब नाम नामिकों के दिये उच्च बायुदाप का टीवंद से भूमद्द देखिये निम्न बायुदाप का टीवंद की ओर दोनों गोलार्द में बर्स भर नैंतर की रभावित होने बाली पवन को ब्यापरिक पवन कहते हैं कोरिया लिस बल्ग और फेरल्लियम के कारण उत्री गोलाद में निद्द सब्सक्राइब रभावित मौसम ङाथ सवय के प्रीवतन के साथ जिन पवनों की दिशाव बदल जाती है उन्मस मौनसुन फबने गाने स्थानिये खपनों की बात करें तो फीरमों की गरम इस्थानी एपकार बंखोती है जैसे चीनोक यह सयुक दुराज अमेरिका और कनाड़ा में रोकी परवत की सेडि़ी के पूर्वी ढाल के साथ चलने वाले गरम या स्वस्था बंखोती है यह बावन रोकी परवत के पूर के पसुपालकूं के बड़ा ही लाबदायगा क यह कोई सीद काल की अधिकान साओधी में यह बरब को प्यगला का चारगाहों को बरब से मुप्त रखता है त्रहे खौन पवन इस्थानी है यह आलपस परवत के उत्तरी धाल से नीचे उत्तरने वाली गरम यह उन्सुस घाबा है इसका सरवादी प्रिभाव स्वीजालेंड प्रिभाव से वरब प्रिघल जाती है और पसून चारकों के लिए चारगार मिल जाता है इसके प्रिभाव से अंगुण जल्दी पक जाते हैं तरहे हरमतबं यह सहारा रेखिस्तान से उत्तरपूर दिशा में चलने मालतिक गरम यह हमाय यह उन्सुसक। यूपर वाइती है गिनी तट पर इसे डॉक्टर भवा कहते हैं फिर है सिराको यह सहारा मरुष्तल से भूमद्द सागर की ओर बहने वाली गरम भवा है जब भूमद्द सागर पार करती है तो आजद हो जाती है इसे इटली पर पहुंचती है इसके अननाम है इस्थानिये ख सेमूख यह अरब रेकिस्थान में बहने वाली गरम यह उन्सुख्ष खवाए विलेक रूलर यह उत्री अमेरिका के विसाल मैदान में दच्छिड बश्च्मी यह उत्री बश्च्मी तेज धूल बाली चलने वाली है गरेक फिल्डर यह उस्टलिया की विक्तोरिय सांटा आना यह दच्छिडी केलिफोनिया में सांटा आना घाटी से चलने वाली गरम यह उस्ट के धूल बरी आगी है कुएम बेग यह जावा इंडोनेसिया में बहने वाली गरम अबाए यह तमड़गों की खेती को काफी नुक्सान पहुंचाती है जेट प्रवार जो मंदल की उपरी परत में बहुत अधिक गती से चलने वाली सक्रे ना लिखा कार विसरफी पवन प्रवार को जेट प्रवार करते हैं यह चैसे 12 किलोमीटर की उचाई पर क्वश्चम से पूर क्यों प्रवावित होती है यह दोनों गुलाद में पाई जाती परंतु उत्री गोला में अधिक सक्ती साली होती है और इसकी बायू 120 किलोमीटर पिती घंटा चलती है जेट पिवार बायू मंदली है विच्चोपों चकवातों पिती चकवातों तूफानों वर्सा को उत्फन करने में साहिक होती है आदमी खुझों के अनफसार एसीया मे मांसुनियों पवनों के कारण जेट पिवार माना जाता है यह पित्वी परतामान की वित्रण का संतलन बनाने में मत्मूर गुम करने बाती है अब यहीं देख लेते हैं हम लोग कुछ अन्न हवाएं इवं इस्थान उनकी तो यह नाम होगे इस्थान होगे टेमों टेन यह मद्द यूरोब में आयला यह फ्रांस वर्गस यह दच्छडफीगा सुखोवी रूस एवं कजाक्स्तान वागयों फिलिपेंस दूइपसमों गारिच दच्छडी पुर्वी इरान लू उत्तर भारत में सुलेनों यह दच्छडी पुर्वी सामन इरान में अब इस्थानी यह सीदल भपाउं की बात करें तो नाम ही वरिस्थान है तो विली वाव यह है अलास्का बुरा एड्डियाप्टिक तट मिश्टल इस्पैन फ्रांस में बुरान बुरान रूज वाईव बाईज दच्छिन फ्रांस पेमपिरो अल्जिंटिना फिया जैम विराजील नार्दर स्थाउक्तराज अमेरिका नोट्टी स्थाउक्तराज अमेरिका पनेंटी दच्छिन फिका फेपागायो मेक्सकू मेस्टल उत्रीटली नेवाडोस एक्वाडोर विली विली उस्टलिया सिट इस्टाउन पूर्भी इरान हबू सूडान पुरगा टुन्दापिदेश केव डॉक्टर दच्छिन अफेगी गड़तन इसे टेवल विलॉक कहते हैं अब बात करते हैं वाईव रासियों के बारे वाईव मंडल का हो है विसाल एवन विस्तरत भाग जिसम आदता के भोतिक लग्षण ऍशेतिक दिशा में सम रोख हो अँग बायू रासि में बाईव के लगवग समान होती है जल बबायू के बाता आग बात कर दें फारोंटर EX दो ब व्यारी विक्षाट की याद रखी दो बहवनमें के से गीक्षोच को बथा को सिर्थी? कि बायू रासियां सोगंता से आपस मिस्रित नहीं होती है और तामान तथा आधिता समंधी अपनास्तित बनाय रखने में के प्रयास करती है इस परकार दो वेहन ने बायू रासियों एक सीमा तल द्वारा अलग होती है इस सीमा तल को यह बताग कहते हैं जब गरम बायू हलक तो उसे उपर की उठा देती है इसे सेथ हुआताग कहते हैं आड़िता व्यूमंड यूप्त्आ होमेड़िती वॉयूमंडल में उपस्ते जलबास को वायूमंडल की आड़िता कहते है यह धीन का करती है निरफिय चाध्ट वायू की पिती काई वॅध姥 व् धिर्वां जल् बायू के पिती काई भार में जल्वास के भार को विशिष्टत आदिता कहते हैं, इसे ग्राम, पिती, किलोग्राम की काई में नापते हैं, सापेक्च आदिता, किसी भी तामान पर बायू में उपस्ते जल्वास, तथा उसी तामान पर उसी बायू की जल्वास धारन करने की अनपात को सापेग्च आदिता केते हैं इसे में सूथ द्वारा व्यक्त किया जाता है सापेग्च आदिता किसी ताप पर बायू में उपस्ति जल्वास की मात्रा उसी ताप पर उसी बायू की जल्वास सोचन करने की छमता इंटू सो वहंडर सापेग्च आदिता जल्वास की मात्रा उसी तामान पर निर्वा करती है इसे पितीसत में व्यक्त किया जाता है बायू में जल्वास की मात्रा आदिक होने पर सापेग्च आदिता आदिक होती है बायू को अतामान कम होने पर सापेग्च आदिता बढ़ जाती है संत्यप्त वावजेशा देता 102 होती है संघरन कि बात करने तो ड़ल थो सबस्ता पेरवातित होने की घीजreiben को संघरन कहते है यह कॉर्णिक करती है तामान में कमी और वॉष्चादुता करती और ain की और वाईू के जिस आमान पर यहाissionsर परीवेरतित होता है겠지만 till मौन संत्रग्द हो जाती है उसमें साफिल चाह दिता सौपिती सत होती है ओस पढ़ने के लिए उसंग का या हमांग जीरो डिगरी से उपर होना चाहिए पाला या तुसार जब ओसंग हमांग से नीचे होता है तब ओस की स्थान पर पाला पढ़ता है दूसरे सब्दों में जमी कम होने पर कुहरे का निर्माण होता है इसमें द्रस्ता एक किलूमीटर से कम होती है दूंद है हलिके फोल के कुहरे को कुहासा या दूंद कहते हैं इसकी द्रस्ता एक किलूमीटर से देखो किन्तु दो कि मीटर से कम होती है बादल बादल मुकता हवा के रुद्धोस में पिक्रिया दोरा ठंडे होने पर उसकी उसकी तामान की उस्तांग से नीचे गिरने से बनते हैं यह अलब घंदते कारण बाई उंडल में तहते हैं रूप के यादार पर बादल लेमने पकार होते हैं पच्छाव बादल इहम के कड़ों से बने उंचे सफेद और पतले बादल होते हैं कपासी बादल इनका आकार संतल एवं सेस गुम्मद नुमा होता है इस तरही बादल इस तरही बादल इह परद्दार चादर जैसे लगते हैं या धिकांस या पूर्ण आकास को ढखे रहते हैं यह दो या तीन क्लियो मीटर के उचाई पर पाए जाते हैं वर्षा जब जलवास पर कीबूने जल के रूमें प्रकेती हैं तो उसे वर्षा कहते हैं वाई भी ठंडा होने की बिदियों के अन्सार वर्षा तीन विकार क्यों होती है संभजनी है वर्षा जब भूतल बहुत गरम हो जाता है तो उसके साथ चल लगने वाली बायू भी गरम हो जाती है बायू गरम होकर फैलती है और हलकी हो जाती है यह हलकी बायू उपर को उठने लगती है और संभजनी धराओं का निर्मार होता है उपर जाकर यह बायू ठंडी हो जाती है, इससे उपस्ते जलवास का संगनन होने लगता है, संगनन से कपासी मेग बनती है, जिससे गहन गोर बरसा होती है, इसे ही समझनी बरसा करती है, परवत कर बरसा, जब जलवास से लदियों गरम बायू को किसी परवत या पठागी धल कि個人 क्सान के साथ ऊपर चर्णा पड़ता है तो यह भाईू ठंडे हो जाती ठंड़ी होने से संत्रप्त हो जाती है और उपर चड़ने से जल्बास का संगनन होने लगता यसे बरसा को प्रवत घरत बरसा करते हैं चख्थट चक्कवाती वर्सा चक्कवातं द्वारा होने वाली वर्सा वो चक्कवाती वर्सा कहते हैं चक्कवाद या पिति चक्कवाद किसे कहती हैं। चक्कवाद केंद में कम केंद में कम दाब की स्थापना होने पर बाहर की ओर से दाब बढ़ता है जाता है इस अवस्था में हवाएं बाहर से भीतर हो चलती है चक्कवाद कहा जाता है ने चखवाद में बायु चलने की दिसाव, उत्री गॉलारद में, घड़ी की सुई के विप्रीत, दचरी घॉळाद में, घड़ी दिसाव, क्लोगवाई हो थी है, टारंडो, हरीकेन, टायपू, चकवाद की अधारन है, पिती चकवाद जब केंद में, दावधिक होता है, केंद खुलाद में घड़ी की सुई के विप्रीद होती है, चकवाद में हवा केंद की तरफ आती है, ऊपर उठकर ठंडी होती है, बरसा कराती है, जबकि पिती चकवाद में मौसम साफ होता है, टार्नेडो ये भेंकर अलब कानील तूफान है, और अश्टेलिया एवं कि सब्सक्राइबर की तरफ रख गर होती है, अटलांटिक महासागर मैं उचने वाली, तथा पस्टमी दुईप्समो के चारहोगोट चलने वाली भेंक्र चखवादी तूप्हान, इसकी कतिं होती है, त्घाजिएमित्शे लेटा होती है, उपोझत की साथ किलीमीट़ पि देश के कि पिरमों फसलें, और यह मुद्वादक देश होगा, तो यह फसल होगा, यह वद्वादक देश होगा, चावल की बात करें, तो चावल में चीन, पिर भारत, फिर इंडोनेसिया, वंगला देश, थाइलेंड, मैनमार, तो याद रखे, भारत दूसरी नंबर पर, च मक्का की बात करें तो मक्का में स्युक्तरा जमीरिका है उसकी बात चीन है फिरे विराजील फिरे मेक्सको फिरे भारत आनी की भारत पांच में नम्मर पर फिर पाकिस्ता तिलहन की बात करें तिलहन में विराजील है उसके बात चीन अर्जिंटीना भारत चौत्र इस्तान पर मुणफली की बात करें तो चीन पहले नम्मर पर भारत दूसरे नम्मर पर फिर सयुद्राज जमेरिका इंडोनेसिया नाइजीरिया विराजील कोरिया फिर कपास की बात करें तो चीन सयुद्राज जमेरिका तीसे नम्मर पर भारत फिर पाकिस्तान फिर सूरान विराजी जो क की बाद करने तो रूस कनाड़ा सेखतराज जमीर का ऑस्टलिया सुयावीन की बाद करने तो सेखतराज जमीर का है फिर ग्राजीर फिर अर्जेंटीना फिर चीन मोटे एनाजों की बाद करें तो मोटे एनाजों में सहिकतराज अमेरिका, फिर चीन, भारत तीसरे नमर पर फिर रोमानिया, चाय की बाद करें तो चाय में भारत है, भारत पहले पर फिर चीन, स्री लंका, कीनिया, जापान, वांगला देश, टर्की, यूगांडा, मोजांब चुकंदर की बात करें तो रूस प्रांस जर्मनी सब्सक्राज अमेरिका कहवा की बात करें तो ग्राजील कोलंबिया आईवरी कोष्ट मैच्जो कीनिया क्यूगा और भारत आगे बात करें रवठ थाइलेंड में मलेसिया इंडोनेसिया वारत चत्रेवर और सिल्टंका की बात करें तो चीन सेग校ब रहाज अमेरिका भारत ब्राजील हंगरी वुल्गारिया क्योगा चयुगा झाप ममम् भारत तीस्रग्रें By ारियल की बात कहें तो मलेसिया、 इंडोनेशिया, ऐललेंड, नाइजिरिया ,llo, सूर», यूक्रेन, बहाराथ trazer चोहत्य नम्र के बात कहें तो भाराच पहले नम्र पृब्रराजिल, क्यूगा, चीन, इंडोनेशिया दक श्रेड़ परीका, और इस पीजी कि ग्याओं के उपादर में पिधम इस्थान पर चीन से छुन दूसरे इस्थान पर भारत में यूएस्ञ इंच इसरे स्फादर चाप वेहितने थिए क्रमसा चीन है में कि डासर्णा दूसरे और भारत तीसे है मोटे अर्णह के उतपादम में पहली स्थान पर अमेरिका कि मुस्थश जंद राज अमीरिका लोहा की बात करें, तो यूकेन में ब्राजील, ऑस्टेलिया, चीन, सेक्टराज अमेरिका आधी में, तावा की बात करें, तो चीली, सेक्टराज अमेरिका, रोस, कनाडा, जायरे, जाम्बिया, पॉलेंड, रोस, फेर, पहले दूसरे, तीसरे तक याद रखिए, एतना ही उस्टेलिया याद रुकिए, तामाय चीली, सेक्टराज अमेरिका, रोस, मैग जिन, मैग नीच की बात करें, तो यूकेन, गेवोन, ब्राजील, भारत, चोत्री नमबर पर, वॉक्साइड की बात करें, तो उस्टेलिया, ग्रीनी, जमेरिका, ग्राजील, सुरीनाम, ग्री थाइलेंड, चीन, बोलिविया, स्टोना की बात करें, तो यूकेन, पेरु, गनाड़ा, चांदी की बात करें, तो मेक्षिको, पेरु, गनाड़ा, हीरा, अफिरिका में होता है, माधी में, अब ब्राजील, ग्रूस, माला, गासी, यूकेन, गनाड़ा, चीन की बात करें, तो चीन, सहित्त राज अमेरिका, भारत तीशनाल में, फ्रेज जर्मनी, रूस, खनेज तेल की बात करें, तो यूसे, रूस, साउधी आर्रट, चीन, माध्व मेर्फ को, ग्रेडबेंग, इराक, ईराक, पेरान, इराक, कुभेट, यूरेनियुम की बात क मालागासी थोरियम की बाद पर तो ब्राजील ऑस्टलिया स्री लंका भारत चोत्री अब बात कर लेते हम लोग बिसकेट प्रोक बीनेवाण उन्देवों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं सूती हुंते हुं तो यह बेटें भारत चीन रूस में ठीक लोग इस पात हुंत उनी बस्तों के बारे में बात करें तो जापान सहित्तराज जनुरिका ब्रेटेंड रेस्मी बस्तों के बारे में बात करें तो रूस जापान चीन फ्रांस भारत मॉटर गाड़ी के बैत करें तो सेपटराज जमरिका फिर जयापन जर्मनी सेटली रूश एस्थैन फूंतु निर्मार की बैत कि बैत जर्मनी ने तो सहोके सेटरे रूबरस तो रसायन उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द मैं बेल पाउस्ट जहाज निरुबाद के लिए पिसंदव बरभिंग में लोखा एवाध के लिए पिसंदव एसें जर्मनी लोह एव इवा इसाध-क्री देव के लिए पसेद है मिलाल इस सिल्क वस्त उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् अब बाच करते हैं यहाँ भी नगर और रिज्ट्द रूट मिस्ट वज्टे सлять लुइस पाज के लिए प्रिफते डिट ट्राइट लिए आटो मोबाईल के लिए फस्ट एक लाष्ट गो बाएज निननार के लिए फस्ट है छोलीवुंद फिल्म रिपतें कंसास के लिए सुप्ति वस्त देव के लिए पिसे थे फिडाल्ड फिलाडेल्फिया लोकुमोटिक के लिए पिसे थे पीटर्स वर्व लोहा एव विस्पात के लिए पिसे थे सीटल वायू निर्मार के लिए पिसे थे विलाडी गोष्टक जहाज निर्मार के लिए पिसे थे मुल्तान अब बात करते हैं मुलोगось की प्रमों वनस्पतियों के बारे प्रोपोफाइट यह ओष्ण कटी बन दिये जलवाई हुआ वाली घास पीवान्द मास्पति ए हाइग्रोफाइट दल्दली एवं भूमद रेकिये उष्ण आदिता वाली बनस्पति है जेरोफाइट ये उष्ण कटी बन दिये मरूस तलिये चेत्रों की बनस्पति है हाइड्रोफाइट ये जल्प लावित चेत्रों की बनस्पति है मैजोवाइट वेसी तोष्ट कटिवन च्यत की बनस्पति है क्रायोवाइट प्रुणना एवन स्थीरत पिदाज-च्यत्रों की बनस्पति ए हैलो फाइट यह नम्कीन च्यत में पाई जाने वाली बनस्पति के लिए पिसीद है लियोफाइट कड़ी चट्टानों में उगने वाली बनस्विती के लिए पिसिद्ध है अब बात करते हैं में भी आई विस्की तिर्मोख जंजातियों के बारे में यह जंजाति और यह सम्मंदित देश हैं तो एस कीनो एस ग्रीन लेंड कनाड़ा में खिरगिच मदेशिया माओरी न्यूजिलेंड मसाई पूर्वी अफीका कीनिया में वेद्राश स्री लंका निग्गो मदफीका सैमांग मलेशिया यूकादिर साइवेरिया आईनू जापान बुसमें कालाहारी मरूस्तल बोस्त्वाना रेड अलियन उत्त्री अमेरिका कनाड़ा पिग्मीक कांगो बैसिन बोरो बिराजील इंक काथा दच्छडफेरिका हैदा अमेरिका तरतार साइवेरिया बद्दू अरव पपुवांस न्यूगिनी याकू तुन्डापेदेश जूलू नेटाल प्रांद दच्छडफेका आगे बात करते हूं कभीलाई मानौ के कुछ पिर्मुक आवासों की बात करें और यह यह यूरोप के काकेसस परवतिये इवं मरुष्तलिये चेत्रों में पाई जाने वाली मानौ प्रजाती का तंबू नमा आवास है यह लकड़ी के उपर चमणा मणकर ब्रत्ताकार धाचे में बना होता है इंगलू यह तुन्डापेदेश के एस्कीमो प्रजातियों के द्वारा बरब से ब गोलाकार आवास होता है यह जुआ यह उत्त्री रूस के गिरावेड चत्रों में तिकौनी रग्मीन दीवारों से बना आवास होता है क्रॉल यह अफिका के 1-2 जेवं काफिर तथा निटाल लच्छिड अफिका के जूलू तरजातियों के त्वारा घास से निर्विद माह पूर्वी भागों में निवास करने वाली रेड इंडियन द्वारा निर्वित तंबू के आकार का आवास होता है जो मुक्ता वेशन वेल के चमड़े से बनाया जाता है यूर्थ यह मद्देशिया के इस्टेपी छेत के निवासी निवासियों में खिरगेज काल मुक्त कज्जाग द्वारा बसुमों की खालों से निर्मित आइस्थाई मारा वास होता है अब बात कर लेते हैं लोग दिसके प्रमुक्त भोगलिक उपनाव साथ भेँआड़ी ओक नगर किसे गूला जाता है रोम किकली आप का सत्पहाड़ी का नगर भी रोम खोगते हैं आफ यादर हैंसाथ हैं डूलनela यहां वर्भाड मेईलाभी रोम को कहते हैं प्राचीन विसकी सरल सम्राग्री पर शचम का वे गफ रूंत रोश कर देस्टर एन्टरनल एन इटरनल सिटी वॉली च्टी किसे दिज्टर एंटि लीज कमोथी किसे कहते हैं कि टेमित आना शोगर वाल आप दा मुंट राहल कि इसे आफ घगन शोमी वारतों करते हैं निवार्क यूआथ हैं वस्फर vaan Fuck ens एना इंट एंट किसे थे हम वाला सहर या गाइडन सिठीं किसे गहते हैं cultivate ऐसे में हैं चीन का सोख के से कहते हैं हंगो नदी पीली नदी को नियंतर बहनेवाल ले जहनों का सहर कौन है क्योटो एक्वाडोर में हर्मिट के इंगडम कोरिया को कहते हैं लेंड ओफ मॉर्णिंग काम एक कोरिया को कहते हैं लेंड ओफ गोल्डन पीस पीछे कहते हैं ऑस्टिलिया को लेंड ओफ कंगारून एवी ऑस्टिलिया को कहते हैं लेंड ओफ गोल्डन बूल एक ऑस्टिलिया को कहते हैं लेंड ओफ थाउजेंट लेक्स एफनलेंड को कहते लेंड ओफ मेंड नाइट शन नौर्वी को कहते हैं भूमद सागर का द्वार करते हैं विब्राल्टर को वॉली लेंड किसे कहते हैं जेरूसलम को इजरायल में ग्रे नाइट सिटी किसे कहते हैं यूर्डीन स्कॉटलैम में है एमरालेड देप आयर्लेंड में मिड्री १ नेल नदी की देन मिस्ट को कहते हैं एमपायर कि नियूबर को कहते हैं क्यूइन ओप इड़ियार्टिक वैनस को को देख इंठे Chic अ्रब सागर की राणी या प्वभ का वैनस कैसे थे वुच्ची को भारत में हैं ख़ंगराउंड्ल पमआए यूरो पिविशेल्एलेंड को कहते हैं सुरियो देयर को देश जपान को कहते हैं- लेंड ओफ थंडर बोल्ट किसे कहते हैं बूंटान को land of height elephants Thailand को कहते हैं land of the thousand elephant elephant Laos को कहते हैं लीडी का देश किसे कहते हैं कनाडा को neighbor neighbor land किसे कहते हैं फेरी ओफ नॉर्थ को herring pond Atlantic महासागर को संसाल की छत अमेरिका पठार Venice of the world Stockholm Sweden गो गोरों की कब ग्रिनी तट पस्चीन के रारा अफी रखागो land of cakes Scotland cockpit of Europe Belgium City of Golden Gate St.Pranxico सेटरा जमिर्का स्वपनल मीनारों वाला सेट ऑक्सपोर इंगलेंड को दच्छन का वेटें नुगलेंड अंध महादी अफीका को स्वेडें पेगोडा का दिश म्यानमार को संसाल की का रोटी भनार फेरी और नार्थ अमेरिका संसाल का नर्ज जनतम द्विफ त्री स्थान डी को ना साथ टाकूंग का नगर मुंबई को गहते हैं भारत में पूर्का मैंचेस्टर ओसाकार जापान को कहते हैं इंग्लेंड का बगीचा केंट इंग्लेंड को कहते हैं भारत का बगीचा बंगलोर भारत को कहते हैं आसुमों का प्रवेश्टवार बाव अल्म मनोत जन्डवरू को कहते हैं किसलों का दुए retrouve को क कहते हैं यो रोर्प के वारुत का पीपा बालकन को कषथे लेंड अब सेटिंग संपयेटीन को क्याते हैं सविड्स नगरी योई स्लाविया भारत का मुश्तला को कि नगरी पर पिस्कलत के वेंडा कि अ Dire duty किस्प यूञा पेरीश को कहते हैं ISIया का प्यारिश थाईलेंड को कहते हैं ako Island of किलोप जञजीवार तंजान्या को कहते हैं गायड़न प्रोविन्स ऑफ साउद अपिका नेताल को कहते हैं जुदत्चड़ फिरका में फैलर्स और हर्क्यूल लिस्ट और जिब्राल्टर को कहते हैं पबंचक्कियों की भूमी नीदर्लेंड को कहते हैं हिंद महासगर्फ का मौती किसे कहते हैं स्रीलंका ठील अब बात करते हैं लोग 20 के पिसे इस्थान अल-अक्सा वेलिंग वाल और टेंपल माउंट ये सब जेरुसलेम जेरुसलम इजरायल में वर्मिंगम पैलिस दस डाउन डाउनिक इस्टीट बिलिंग्स गेट ये लंदन एंगलेंड में करांड केनियन ये अरीजोना सेफ़द्राज अमेरिका में युकी हुई मीनार पीसा इतली में मार्मर्डेका फैलेश जकार्दा इंडोनेसिया में पोर्ष लिन टावर इननानकिंग चीन में रेड़ स्क्वायर केमलीन ये मासको में इस्पेक्स इमिस में है सैंड्ट सुपियर एक कांसेंट टेनोबल में है वेडर्वाग ग्रेट ब्राउन राउंड ये वार सियम ये रोम पिटली में है कावा ए मक्का साओधीर में लुवर फैल टावर फैरिस फ्रांस में पोटावाला ए लेहासा में है फीरामेड इमिस में है स्वेत डेगन पेगोडा ए रंगून म्यारमार में है ग्राडवे इस्टीट स्टेचू अप लेवर्टी एंपार से उत्राजयमेरिका में है हाइट ओफ हाउस है पेंटागन ए वस्टागन डीसी में से उत्राजयमेरिका ओपेरा हाउस स्डिनी एफिल टावर फैरिस में है अब बात करते हम लोग विसकी प्रेमोख बहुबलिक होजों के बारे में आर एमंडसन नौर्वे दच्छडी धर पर पहुंचने वाला पित्थम प्यक्ति थाई 1911 में कौनसा आर एमंडसन नौर्विका थाई दच्छडी धरुप पर पहुंचने वाला पित्थम प्यक्ति था 1911 में पहुचा रोबर्ट पेरी अमेरिका उत्तरी धरुपी कुछकीश में 1909 में केस्टोफर कॉलंबस 1292 में देच्छे टफीका 1408 में जोन केविट इस नूपंड लेंड पहुचा 1409 में केप्टन कुक हवाई द्वीप संगूर 1770 में कोपर निकस पॉलेंड इसने सोर मंदल गी कुछकी 1540 फर्दी नेंदर दापेल लेपिस लिपेट पिस सुएज नहर करनेर मार की आजने अठारा सो उनत्तर में केपलर जर्मनी ग्रहों का गतिये नियम दिया सुलेशों में लेंड वरग पित्थम सोलोडान फेरिस से निवागत तर 1927 में बासकोटी गामा पुर्दकाल थाईर कैप और घुड होका भारताग मनुए 1497 में फ्रेड फ्रेड जॉब्स नांसें एक ग्रीड लेंड इबं उत्री दुरुप का पहाड़ी बाद 1888 में मेलन विस्ट का भिर्मन अट्लांटिक के तर्च्छर से पिसांत महासागर की फोज 1519 में अब इसके महासागरों की बाद कर लेते हैं पिसांत महासागर इसका चित्वल कितना है शोले करोड संताउन लाग तेईस हजार शासुद चाली सब्सक्राइब क्लिमेटर गहरा स्थान कोन है इसका मेरियानगर कितना है गहरा हजार 33 मेटर फिर एटलांटिक महासागर दूस गयत आठ जार 392 मेटर हिंद महासागर साथ करोड चौदीस लाग पच्चीस जार पांसो इसकी गहरा विस्थान है सुन्डा गयत आठ जार एक सो बाउन मीटर आर्केटिक महासागर एक करोड चालीस लाग शपकान हजार यूरेसियन बेशन इसकी गहरी गयत है पांच हजा 151450 ठीए अंटार्टिक महासागर आप राप थे अपराप थे पहले पिसांत पांसागर है अटलांटिक पहरें इन्द महासागर आर्केटिक और अटार्टिक ठीडर अब आप करते हैं जिसकी पिर्मुक नहीं के वार इए संव राजमेरका के है सपियर जील को यूरन जील से जोड़ती है इरी जील और मिसीगण जील को जोड़ती है गोटा नहर इस स्वीडर में है स्टॉक हैं हो और गोटेन वर्ड के बीच है कील नहर जर्मनी में उत्री सागर और पाल्टिक सागर को के बीच है उत्री सागर नहीं तो इस जर्मनी में उत्री सागर एव एम्स ट्रडम को के बीचे मैंचेस्टर नहीं ग्रेट बेटेंड में मैंचेस्टर और लेवरफुल को के बीचे न्यू बाटर में जर्मनी में उत्री सागर और राव राटरडम के बीचे बूलगा डान नहीं रूस म सब्सक्राइब के बीच केपी नहिए भारत में अंध्रक्देश और तमिलानों के सवेज नहर मिस में लान सागर और भूमत सागर की बीचे पनावा नहर इपनावा में केरिवियन सागर और पिसंत मा सागर की मत्य अलवेट नहर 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 पश्मी एरो में एंट वर्ब ली तथा बैनल लेक्स को जोड़ती है सवेज नहर की बारी में बात कर लें सवेज नहर का निर्मार 1860 में हुगा इसका निर्मार का अथा सु चमण में एक प्रांसी सी इंजिनियर फर्दी नंद दफ लेपेप्स को सौपा गया इस नहर की लंबाई 168 किलोमीटर है वह सब गहराई है 16.15 मीटर अधित्तम चोड़ा पिरणी भूमत में और से ओर्डोन है तक ता डच्चिड अटार देश द्वार पर यानि लाज सागर की ऊसे पॉर्ट जिए सिंस्तम है को सट्रिवार में लिटि जी सब कर में जन्वादे अधित्शण भार में ग्रेट पींटर ऐह है यह सब एक यह सभी खारे पानी की जीले इस नहर के पश्च्वी किरारे पर इस मालिया नगर बसा हुए इसका निर्बार 14 में प्यार में इस पर अमेरिका कादिकार था परंदु 2000 इस में इस पर परावा कादिकार हो गया लिए चलिए अब देखते हैं विस्की तिर्मों के जल संदियां के बारे में तरह सबस्के पहले बात करते हैं मलकागी ताया नमान सागर एवं दश्चन चीन सागर को जोड़ती है भागले किस्तिदी क्या है इसकी इंडुनेसिया और मलेसिया फ्रह पाग जल संदि तो इह मन नार एवं बन्गाल की खाड़ी पर्जोड़ती है भारत से लंगाज्य बीछे हैं। लुजोन आप दच्छन चीन और फ्लीपिंस सागर कर रूँच। परेग्स के बीछ हैं। वैरिंग सलसंदी वैरिंग सागर और चुकसी सागर पर रूँचिया 3 का अलाज का रूज हैस की स्थीक महूँ ए गेविस बेपिंघ खाडी और अटलान्टिक महाशागर को जोड़ती है real land और कौनाडा के विचे डेन्मार्क उत्री अट्लांटिक एवं आर्केटिक महासागर को जोड़ती है एंगलेंड फ्रांस के बीच है डोवर एंगलिक्स चैनल एवं उत्री सागर को जोड़ती है एंगलेंड फ्रांस के बीच है हडषन, हडशन की खाड़ी एवं अटलांटिक महासागर को ज़ोड़ती है multitude करनाडा में है जिबराल्टन भूमत सागर एवं अटलांटिक को ज़ोड़ती है इस्पेन और मुरक्कौ में है कोरिया जापन सागर और पूर्वी चीन सागर को जोड़ती है जापान और कुरिया में है जापन कुरिया के भी मेगेलन यह है पिसांद एवं दस्छड़ी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है चीली में है फिलोरीडा यह मेक्सको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है अमेरिका क्यूबा में बॉस तस्मान सागर एव माहा सागर एवं हिंद माहतागा एंडोनेजिया कि मैं है कि डील और है कि पूर्वी चेंज सागर एवं प्रिसांत माहतागर को जोटती ये जापा में युकाटन झेए मैक्सको की खारी एवं केरिएवयन सागर को जोटती ति YouTube मेक्सको और क्यूबा में इसकी अवस्तिती है औरंटो एडियाटिक सागर एपम आयूनियन सागर को जोड़ती है इटली अलबानिया में नार्थ चैनल आयरिस सागर एपम अटलांटिक महासागर को जोड़ती है आयरलेंड एपम इंग्लेंड के बीच हार्मुझ एफारस की खाड़ी में ओमान की क्छली पर सब्सक्राइखर न्यूगृनी और है डान डायम इलिज इह मारमरा चागत और एइडेषि एटैंटो खुझ वाषल्ट एह काला सागर और मौल मारमरा सागर होड़ती है तर्की में हेलेड़ी सेंटर सेंटर्र लारेंस ख्राड़ी ब nasinaid में का श्रयाग और सागर और जाबा सागर को जोड़கिन है, निरुजी लेंड में है WW2 म tomar दच्खणी चीन सागर यह बना जावा सागर को जोड़ने सिया में है मक्का इस्रार है में ज्यावा सागर गया बूटी रिमें इन्डोनेश्या में है सुगारू जापां सागर चान सागर बूंबांजमभी चीन सागर को जोड़ती है चाप में है अब बात करते हैं जल्जन निया हुए बिस्केट फिर मुख जल्डमरू की बारे में बात करते हुए कि फैरिंग जल्डमरू कि ए आर्केटिक्स एवं बैरेंग सागर को जोड़ती है कि यह अलास्का बाद रूस को संबंधिर सागर में वह वह भाग जन को अलग करती है वह बेरेंग चल्सन दी आर्केटिक्स एवं बैरेक सागर कि अलास्का और रूस को अलग करती है जिब्रालटा भूमद सागर एवं ऑटलांटिक युरोप एवं अध़ीकागोँ अलग करती है कि दोवर इव त्री सागर अटलांटिक सागर में बेटेंड में फ्रांस को अलग करती है मलक्का की बात करें तो जावा सागर एवं बंगाल की खाड़ी में मलाया एवं समात्ता को अलग करती है फिलोरीडा इमेक्सिको की खाड़ी एवं अटलांटिक में फिलोरीडा एवं से बैश्टे नीच को अलग करती है पाक जल्दन तो पाक की खाडि एवम अरख सागर में है पाक एवम सरी लंका को अलग करती है अब बात करते हैं विसकी प्रभू नदियों के बारे में और नहीं एट नाम हुगा नदियों के उद्गम इस्तल हो एक गिन्दए कहले ही और किलूमेटर ने तो सबसे बाइल बात करते हैं नील नदि की वाएं कों सी नील नदि देगफ का उद्गम होता है विक्तोर्याजील से और गरती है जी बूमद्थ सालप से इसकी कुल लंबाई है 6690 किलोमीटर स्रेय अभीजन इसका उद्गम होता है लेगो विल फिरों से और गिरती है अटलांटिक महासागाई इसकी कुल लंबाई है 6240 किलोमीटर मिसी सीपी मिसोरी इसका उद्गम होता है रेड रॉक इस्तोत अमेरिका से तक है जयें गिरती है मैकियोटी खाड़ी है इसकी कुल लंबाई कितनी है 1240 किलोमिटर यांग्सी के तेपगत कपठा से निकलती है चीन सागर में गिरती है इसकी कुल लंबाई है 5797 ओवे नदी यह अल्टाइम परवस्ते निकलती है ओप की काड़ी में गिरती है इसकी कुल लंबाई कितनी है सब्सक्राइब निकलती है चेहली की खाड़ी में गिरती है इसकी कुल लंबाई है 4600 सरशट इनी सी रानु ओला परवस्ट निकलती है आरकेटिक महासागर में गिरती है इसकी कुल लंबाई है 4506 कांगो लुआ लाया और लाया लाया लाप पूला नदी की संगम से निकलती है आटलांटिक महासागर में गिरती है 4371 किलोमीटर इसकी लंबाई आमूर इसलका रूस आरगून के संगम से निकलती है टार्टर स्टेट में गिरती है 4300 किलोमीटर लीना एक वहकाल पृबर रूस से निकलती है आर्केटिक महासागर में गिरती है इसकी कुल लंबाई दे 4200 60 किलोमीटर मेकेंजी एक फिनले नदी के मुहाने से निकलती है भीव पोर्ट सागर में मिलती है 4241 km इसकी लंबाही है नाहिजर नदी ग्रीनी अफिका का से निकलती है ग्रीनी की घाड़ी में बिलती है 4184 इसकी लंबाही है मेकांग तिबद के बठा से निकलती है और 15 player में मिल जाती है इसकी लंबाही है 423 km बोलगा नदी बिल्डाई पर्थार रूस से निकलती है कैसी विए सागर में मिलती है 3687 किलोमीटर सेन फ्रांसिसिको दच्छिण मिनास गेटेस ब्राजील से निकलती है अन्द महासागर में मिलती है 3192 किलोमीटर की लंबाई हो तुर बात करते हैं सेंट लारेंज अन्द महासागर में 2880 किलोमीटर सेरी लंबाई differ नदी बेलेक फोरेश्ट से निकलती है जर्मनी से काला सागर में मिलती है 2842 किलोमेटर है इसकी लंबाई फरात कारासुन और मूरत नदी के संगम से टर्की से निकलती है सत अरब सागर में मिलती है 2799 किलोमेटर है इसकी लंबाई 2799 फिर हमारी डारलिंग नदी ऑस्टिलिया से मरे नदी में मिल जाती है 2789 किलोमेटर है इसकी लंबाई तरेंड नेलसन इवो नदी के उपरी भाग से नेकलती है हडसन की काड़ी में मिलती है 2575 km है इसकी लंबाई। प्रागवे माटो गोसो ब्राजील से नेकलती है पैराना नदी से मिल जाती है 2549 km है इसकी लंबाई। यूराल दच्छडी यूराल परबस रूट से निकलती है एस्पियन सागर में मिलती है 2533 किलोमीटर है इसकी गंगा गोमुक हिमानी से निकलती है बंगाल की खाडी में मिलती है 2525 यानिकी 2525 किलोमीटर है आमो दरिया निकोलस नडिज पामीस से निकलती है रलसागर में मिलती है 2414 किलोमीटर है साल्वीन एक तिपद क्योण परबत के दच्छड से निकलती है मल्ता औहान की धाडि में उततीय है 2,414 km की लंबाई कांसास इम्मद कोलरेडु से निकलती है, मिसिसीपी नदी में मिलती है 2340 km की लंबाई थ्रे पोल्वेडु खोलरेडु के गरेंड कंटी से निकलती है, कैलिपॉनिया की खाडी में मिलती है 2323 किलोमेटर इसकी लंबाई पर है नेपर विलडाई पर बस रोज से निकलती है काला सागर में मिलती है 2284 किलोमेटर इसकी लंबाई है ओही हो एफ पोर्टर कंट्री पैंसी वानिया से निकलती है मिसी सीपी नदी में मिलती है 2002 किलोमेटर है इसकी लंबाई पर है रहे रावादी इमाली और नामी नदी के संगम से मियारमाज से निकलती है बंगाल की खाड़ी में मिलती है 2,92 km हैय इसकी र?. औरेज निस्ट सोथों से नकलती है अटलांटिक महास्यगर में मिलती है 2,92 शेय। औरी निकोग ये 0 पोरिमा परबस से नकलती है अटलांटिक के हमें मिलती है दोजार बासट है इसकी लंबाई कोलंबिया एक ओलंबिया जील चेनीकलती है कनाडा से पिसंत माजागर में मिलती है 1983-1983 किलोनीटर इसकी लंबाई डॉन तूलारूस से निकलती है अजूप सागर में मिलती है एक हजार नोसो अर्सट है इसकी लंबाई टेग्रिस टॉरस पर वस्ट तर्कीज निकलती है सद अल अरव में मिलती है एक हजार आठ्टोन नियाब है इसकी लंबाई है अब बात कर लेते हैं नदियों के किनारे बसे विश्क पर मोख नगरों के बाद बगदाद एराग टाइग्रिस नदी के किनारे बसा है वर्लिंग गर्मनी इस्प्री नदी के किनारे बसा हुए है फर्त ऑस्टलिया इस्वान नदी के किनारे बसा है वाल्सा पॉलेंड विश्चूला नदी के किनारे बसा हुए अस्वान मिस नील नदी के किनारे बसा है सेंट लुईस, एम इसी सीपी नदी के किनारे वसा है, रोम, टाइवन नदी के किनारे वसा है, लंदन, टेम्स नदी के किनारे वसा है, पैरिस, सीन नदी के किनारे वसा है, मास्को, मुस्कावा नदी के किनारे वसा हुआ है, प्याग, गडराज, बेंतावा नदी के किनारे वहालजर्वणि रइन नदी के किराएब उसा है का ल्तुं सुदान में नींवनदीच किनारे हो तुझखभार्य शीद no लीवर्बूल इइ मर्शी नदी कंपारे मसा है Cologne यृ राइन नदी कंपारे म 생겼ारी मॉन्टियल लрий & ऊरज्य दोड़्न वेस सेंटर लाॉरेंच बनेओ कंपारें सिद्नी Darlingen नदी कंपारें कियू इपन Contra HYU供॥म फेस दिआन नदी कंपारें थीन में ६ॉडदhand अगरी टेनिव नदी केकनारे वसंग्तन, ए पोटुमेक नदी केकनारे बेना, ए डेनिव नदी केकनारे टोक्यो, ए आराकावा नदी केकनारे विसावगा, संघाई, यांग टीसी क्यांग नदी केकनारे रंगू, ए रावदी नदी केकनारे ओटावा, संट लॉरेंस नदी क के किना रहे है मैजैनल सैस नदी के किना रहे है लेस्वान टंगस नदी के किना रहे है लाहर राभी किनारी है राभी नदी के करांची सिंदु नदी के किना रहे है डबलिन लीपे नदी के किना रहे है दिल्ली युम्ना नदी के किना रहे है चटगाउं मेहारी नदी के किना एव्ब नदी किक्राइए सिकागोए जर्ग नदी किक्नारे किस शिक लस्तलमब बिस्टोली किक्नारी वाश्रा डजिलाव साथ नदी देख नदीक्नारेे है। सेंट्रीय्स नधी के किशनरें लेनीगराड में नेवा नदी के हएं इस्टालियन ग्राड ले ंद नदी के किशनरें गस्षा लीजवनेत नदी कितनाalth लें अब बात करते हम विसके प्रमुंक जलपरातों के बारे में कि जल पर पात हो गए देश हो गए और इनकी उंचाहीं होगे एंजिल यह बेने जो एलाम है इसकी पूछाही है नो सो गने आसी एंजिल जल पर पात बेने जो एलाम है नो सो उन्यासी मीटर है स्कीजों यो सो माइट कैलिपोनिया में साथ सो उन्तालीस मीटर है दच्छिड मार्डा मार्डाल फोन सेंड नौर्वी में 655 तोगेला दच्छिड अप्रिका में 614 कुक बेनन वेनेजुला में 610 मीटर है सूथर लेंड निवरी लेंड में 580 विबोन एक कैलिपोनिया में 491 ग्रेट कामार्णा एक गुवाना में 488 डेला डेला एकनाडा में 440 गवार्नी एक प्रांस में 422 जोग भारत में 255 नियाग्गरा कि कानाडा यहिकल प्रेशा किसी मां पर है एक सू पर एक सो बीस आपको बता देए एंगल जो जल्ग ब्रपात है कहते हैं जॉब कुछ जॉब बात कुछ चलिए बात करते हैं जिसकी प्रमुकर जीलों पर बारे बारे बहुत है इन नाम हो गए संब्दिश्चित हो गए और छेद फल कितना है बर्ट किलोमीटर नहीं तो सबसे बात करते हैं कैस्पियंस आगर तो यह रोस काजाकिस्तान इसकी संब्दिश्चित है कैस्पियंस आगर यह याद रखे तीन लाग एकस्तर हजार क्लोमीटर चेत में पहली है तरे सुपियर जील अमेरिका एवं कनाडा में है इसकी कुल लंबाई है ब्यासी हजार सो वर्ट किलोमीटर चेत्पल में पहली है विक्टोरिया जी एक केन निया युगांडा तंजानिया में 79,400 वर्ट किलोमीटर चेत में फ्हुर्ण जील इससएप रखे जमेरिका तथा कनाडा में कि 69,600 वर किलोमीटर है इसका छित्पल मिसीगन जील है इस एकतराज अमेरिका में 7,800 किलोमीटर इसका छित्पल है टंगानिका जील तंजानिया जिम्बांबिया जिम्बविया जेरे इसका इसका है 49,000 इसका 32,900 ठील बात करते हैं लोग बैकाल जील रूस में है 31,500 ग्रेट वियर जील कनाड़ा में 31,200 किलोमीटर ग्रेट स्लेव जील एक कनाड़ा है आप लोगों को जील याद रखना है और उनकी इस्तिति याद रखना है क्योंकि छेट इनका छेट पल कभी कभार कुछा जालता है सबसे जाला याद रखना यहीं 28,438 इरी जील कहां है सेक्टराज अमेरिका और कनाड़ा में 25,745 बार किलोमीटर वैनी पेक जेल एक कनाड़ा में है 24,341 मलावी जील मलावी तथा मोजामिक में 23,310 ओंटरियो जील सेक्टराज अमेरिका कनाड़ा में 15,540 बार किलोमीटर छेदफल में पेलिवी ओनेगा जील के रूस में 9842 आयर जील के ओस्टिलिया में 9583 रुडोल्फ जील केन्या में 9063 बार किलोमीटर में पेलिवी ओनेगा जील एरुप ओलिविया में 9065 बार किलोमीटर या ओवास का जील एक कनाड़ा में 8,181 बार किलोमीटर छेदफल है इसका निकारा गुगा जील निकारा गुगा में 7600 संताउन चंटाउन में बार किलोमीटर रेंडियर जील एक कनाड़ा में 606389 इसी जील कुल जील किरकिस्तान में 6192 बार किलोमीटर केंदाई जील एक चीन में पांच जार नोसो संतावन में संतावन क्लोमेटर टॉरेंस जी और चिट पर इसका वे एक बाद दिखेंगे जील और उनकी नाम और संभन्दित चिट तो केस्पीये सागर का है रूस का जाकिर्स्तान तुर्कमिनिस्तान अजरबेजार इरान वे सुपियर जील का है अमेरिका कनाडा में विक्टोरिया जील का है केन्या युगांडा तंजानिया में अरल जील का है अरल जील का है कजाकिस्तान और उज्वेक्टिस्तान यूरन जील का है सेट्रा जमेरिका कनाडा मिसीगन जील का है सेट्रा जमेरिका टंगानी का जील का है तंजानिया जेंबिया जेर में वेनी तेख जी ले कनाड़ा में मलावी जी ले मलावी थम मोजांबे की भी मोंटेरियो जी ले सेक्टराजमर्का कनाड़ा वालकग जी ले वालकस जी ले कजाकिस्तान लडोगा जी ले रूस चाड़ जी ले नाइजेरिया नाइजर चाड़ उनेगा जी ले रूस आयर जी ले आफ्टिलिया रोडोल्प जी ले कन्या ठीटिका का जी ले पेरु बोलिविया आया ओवास का जी ले कनाड़ा निकारागुगा जी ले निकारागुगा में रेंडियर जी ले कनाड़ा इसि चीन टोरेंज जी ले अश्टिया अब बात कर लेते हैं हम लोगों बिसके पिरमों परवस्षिकर तो यह परवस्षिकर होगा छेत होगा है इस दिस होगा हुचा ही होगा मीटर में ए और इस नेपाल में आठ यार्ट सो पचास मीटर इसकी लंकू चाहिए की टू गॉडबिन और जानोर यह भारत में होगा है चैसार एकसोशोलेक छेयार आजार शेयसो गयारेक मीटर इसकी उंचाहिए कंचन जंग जूंगा यह नेपाल वारत में ऑठ यार्था पास्सों अंठावों इसकी मीटर उंचाहिए लाहाग लाहाग से बन इस नेपाल में 8100 मिटर इसकी चीन में 8481 मीटर है दोला गिरी नेपाल में 8182 मीटर है इसको चाहिए नंगा परवा यह भारत में 8126 मीटर है अन्न पूर्णा नेपाल में 8888 मीटर है इसको चाहिए तब बात करते हैं आगे क्या है ग्रेस्ता ग्रोम पाकिस्तान में 8600 मीटर है इसकी मीटर है गोसाई थान इस चीन में 8800 है डंदा देवी भारत में 7887 मीटर है इसकी मीटर है राका पोसी पाकिस्तान में 7888 है तामेट भारत चीन में 7756 मीटर है इसकी मीटर है नामचा वरबा इसकी में में 7700 की मीटर में में बात कर लेते हैं मेरे बिस्केत रमों के दुईपों के बारे नाम हो गया इनकी अवस्तिती हो गए चेतपल हो गया ते ग्रीन लेंड ए आर्केटिक में बहासागर में 21,75,000 क्लिमीटर चेतपल है उसका निव गिनी परश्च्वीं के सांथ बहासागर 900 की मेंटर का चेतपल बोर्नियों यह हिंद महासागर में 7,99,000 क्लिमीटर चेतपल में मेडा गासका हिंद महासागर में 5,87,041 क्लिमीटर पैपन दूइव कनाड़ा उस्तरी अर्केटिक महासागर में 5,07,401 क्लिमीटर का सुमात्ता इंडोनेःसीया हिंद महासागर में 4,222,205 क्लिमीटर हिसका चेतपल हनसु जापं उत्त्री पश्च्वीं पिसांथ महासागर में 2,3,922 1000 क्लिमीटर पैटिन उत्त्री अतलार्तिक महासागर में 2,19,889 क्लिमीटर चेतपल विक्पूरिया Jadi कनाड़ा में उत्रीदरो भासागर में 2,172,90 mm एमरी मेरे दुइभ एक कनाड़ा में उत्रीदरो भासागर एक लाख स्यंवाग्छा थेच्च्टीश कुमेटर है सोलोबेसी इंडोनेसिया में हिंद मासागर में एक लाख 78,000 च्छेतपल दच्छेट दवी न्यूजी लेंड में एक लाग पचाथ चाल सुट बर्ड किलूमीटर च्छेतपल इसका जावा दवी पिंडोनीजिया हिंद महासागर में एक लाग चुपीस हजाग चाल सुट बर्ड किलूमीटर च्छेतपल उत्रवी दवी न्यूजी लेंड दच्छेट परश्षी पिसाथ महासागर में एक लाग चोदा हजार च्छेट सुटासी क्यूबा केरिवियन सागर एक लाग दस हजार नोसो बाइस लूजून दवी पर प्रश्मी पिसाथ महासागर में एक लाग चार अजार शहसो और साथ है इसका वर्ड किलूमीटर में आइसलेंड उत्री अटलांटिक महासागर एक लाग तीन हजार वर्ड किलूमीटर है आयरलेंड उत्री अटलांटिक महासागर यासी हजार चाल सो बास साथ बर्ड सब्सक्राइब नाम ये अवस्तिती यह तब बात कर लेते गिरीन लेट का है आर्टिक महाशागर में नियुगी का है तिसंत महाशागर में पोडियों का है वात नियुद का है हिद महा सब्सक्राइब वयपीन द्वीः का है सुम मतर्टिक महाशागर सुमातफ व को कि बात कर सतना लेतry अलंकी माशागर विक टोरिया द्वीः का क्या प्रश्थ में पिसाइब हम जामा जरी और दिधू में उत्तरि दूरा शरी हस्ट na क्योगशा चलिए घया और स्रीलख का हिंद महासागर ने चलिए बात कर लेते हैं विस्त के फिर्मुख प्थार के बारे में बिस्त के फिर्मुख प्थार देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन लेंड का पठार अंद्य महासागर के उत्री भार्ग में लगभग 21 लाथ 75,600 क्लमीटर चित में हिम से ढगा हुआ विसाल पठार है इसे ग्रीन लेंड का पठार कहते हैं ठीक है अंद्य महासागर के उत्री भार्ग में थे कोलंबिया का पठार यह स्युद्राज जमेरिका के ओरोगन बॉसिं लेंगे मत्द 4,62,500 क्लमीटर चित में विसकत रूप से लागव है फ्रे मैक्षको के पठार यह यह पठार पश्चमी से आरा माद्दे और पूर्वी से आरा माद्दे परवस्टेणियोंत मत्व है फ्रे तिब्बत का पठार यह हिमाले के उत्तर और क्यून लून परवत क दच्छन में 4,500 मीटर तक की उचाई पर इसते थे फ्रे मंगोलिया कर दखाय यह चीन के उत्तरी मद्द भाग में मंगोलिया घड़ाजी में इसते थे फ्रे विराईर कर दथा दच्छन अमेरिका की मद्द पूरुब भाग में यह पठार त्रवोजयक का रूम में अरिसत थे फिर है बॉलिविया का बठार यह बठार 800 km लंबा और 128 km चोड़ा इसकी वह उसक उचाई है 3110 मीटर यह बॉलिविया के एंडेज फर्वस माला कि छित में बिस्तत रूप से फिलाए अलास्का का बठार प्रें इसका निर्माड यूकन और उसकी साइक नदियों द्वारा फिलाण हो यह अता है इसे यूकन का पठार भी कहते हैं अलास्का के पठार को यूकन का पठार भी कहते हैं यह कनाड़ा कि ओऊ हिसके उचाई लगवाद 900 में फरह ग्रेट वेसिन का पठार यह कोलम्बिया पठार के दच्छन है कोलोरेडो और नदियों के मत 5,5,000,5,000,5 अच्छे बिश्ते थे इसका विश्तार है यूटा है और एरिजोना राज्यों में फिर है टक्कर का पठार यह तच्छे भारत में इसते थे इसे तीन और से परवस्तेणियों निकले रखा है इसके पूर्वी घाट पष्च में पष्चमी घाट ओतर में बिन द्यान चल इवं सत्पुडा की सेडियां है एरान के पठार यह एसिया माइनर के पठार यह इरान का मदवर्थी पठार भी इसके पूर्व में फारस की घाड़ी पष्चिम में लाल सागर उत्तर पष्चिम में भूमत सागर और दस्षड में अरब सागर फिर अनातोलिया का पठार यह तर्की के एंटिक एवं तारस सेडियों के मद्रिश्त थे इसे तर्की का पठार भी कहते हैं इसकी पूंचा ही अर्श मीटंLe ृद्विस निया कपता यह अभी और पूर्म एफिका के अ उस्थो फिंचे मेर मेडा गस्कर को पानर डोलिप अफिका के दक्छिष कूर्व एन्थ संग पहिंदमाज अगर मिश्टेते इस दूरी के मद्धवति भाग पठार ही है जिसे मेडा गासकर या माला गासी का पठार कहते हैं और तिली पठार और तिलीया के पश्मि भाग में और तिलीया का पठार इसकी सामानुचा कितनी है इस पठार का दश्चनी बाग मरुस्त लिए है फिर चिया पासा का पठार यह है दश्चिन में पिसांत महासागर की तरफ परिस्ते थे इसके उत्तर में तवास को दश्चिन पश्च में तेहुगा नैन्टेप की खाड़ी पूर में गवाटिमाला फश्च में होकास का और व सेटा का पठार इस पहन के आईवेरियन प्राइदीप पर में सेटा का पठार रहते थे इस पठार की उससांत हुचाहिए 610 मीटर फरह हैं इंडोर चीन का पठार यह दच्छड एचिया के पूरी प्राइदीप रहते थे थे इस भाग पर स्टाल्विन सीकांग मेकां मीना आधी नदियां प्रवावित होती है अब बात कर लेते हैं लोग विसके फिर मुक रहिगिस्तानों के बारे है तो यह रहिगिस्तान हो गए छेतफल हो गए और विस्तार हो गए सहारा सबसे बड़ा है रहिगिस्तान तो इसकी कदने छेतफल है इसका 84 लाग बरक किलोमीटर हो इसका विस्तार है अल्जीरिया चाड लीविया माली मारीतानिया नाइजर सूडान ट्यूनीसिया में सिर्फ मुरक्कु में ठीक है और वस्टिलियन यह 15 लाग पचास अजार बरक किलोमीटर चेथ फल मिकला ग्रेट सैंडी ग्रेट वेक्टूरिया सैंसंड गिप्सन तथा श्टूर्ट रेगिस्तानी चेत इसमें संबले थे फ्रे अरवियन सागर अरवियन प्रेगिस्तान तेरह लाग बरक किलोमीटर चेत में दच्चिड एरव साउ दस लाग चाहरे हैं मंगोलिया और चीन में है काला हारी माचलाग बीस जार रहे हैं सक्च्चिड वोत्सवाना अविक्या मदर मैं तकला मगान माकन तेन लाग बीस जार है सीकांग चीन में है सोनो रण इस तीन लाग 10 जिस ऐजार वरक्री में प्यूमिटर में प्याएं एरिजोना केलिफोनिया युसे टथब हैकुम है नामेब 3,30,000 वरक्रीमिटर चिर्थ में प्हेला हुएं 60 अपील कंपी या नामी विया मे हैं कराङु दोलाग सफ्टर हजार वरक्री में तुर्कमेडिस्तान में थार, दो लाघ साठ हाजार वरक्लлючमीटेर चत्थ पल में फद आएlar जैया व्हुरक्रभ प्रक्स्था बहरत, पाकिस्तान में स्थित में दश्टे एलुट एवाउनहजार वाउनहजार बरकिलोमेटर च्रह फले फाल इसका पूरवी इरान में मुझाव 3500 बरकिलोमेटर च्रह फले इसका दश्चन केलिपॉर्णिया साइट पराज अमिल्का में जिध्द सीतो डेट सेझुवा इसकत्पीज दो लाट साथ जार ब्रव किलोमीटर उत्री पश्मी पेदु में दच्छिडवेका कारा कुम और काजिल कुम दोनों के समले को रूपस को तुरुकमिनिस्तान मरुस्तल के नाम से भी जाना जाता है याद रखिए आप बात करते हैं वे, बिसको पिरमोक देसों की राधणी एवं मुद्धरह सबसे पहले बात करते हैं तो जी बात में बात करते हैं भारत भारत की राधणी क्या है नई-दिल्ली, यहां की मुद्रह क्या है, रुपया गलंगला देश इसकी राधानी कहें टाका यहां की मुद्राग कहें टका बुखटान इसकी राधानी कहें थिंपू यहां की मुद्रा का है निगूल ट्रम नेपाल की रातानी क्या है काटमांडू यहां की मुद्रा है रुप्या मियार मार यहां की रातानी है ने पईताव और यहां की मुद्रा है क्वाद क्याद पाकिस्तान, इसलामाबाद है इसकी रातानी, रुपिया यहां का मुद्रा है अफगानिस्तान, काबुल है रातानी, अफगानी यहां की मुद्रा है चीन, बिजिंग है इसकी रातानी, युगान इसकी मुद्रा है स्री लंका कोलंबो रेका रूपए यांका मुद्रा है, इरान देहरान रेका राख है, बगदाद यांका राखह राख्य। रातानी तोगरेक यहां की मुद्रा है, मलेशिया, क्वालामपोर है यहां की रातानी, रिंगेट यहां की मुद्रा है, माल्दी, माले है यहां की रातानी, रुब्या यहां की मुद्रा है, लेबनान, बेरूत है रातानी, पौंड मुद्रा है यहां की, लाओस, बेति नाम है बेती यान है इसकी रातानी, निवकी पलाव यहां की मुद्रा है, कुवेद, कुवेद सिटी है यहां की मुद्रा, कुवेद सिटी यहां की सिटी है, दीनार यहां की मुद्रा है, वेद नाम, हनोई है इसकी रातानी, डाग यहां की मुद्रा है, थाइलेंड, पैंकोक है इस कि अपिए ठाझही दॉलर यहां की मुद्रा है किर्गिस्तान विष्택 है यहां की राठानी सोम यहां की मुद्रा है क्या के अब बात करते हैं अफिक आगी तはい अभी का वी रोग देते हैं अभी इसीया के ही कुछ दिस और इस तरफ भी दिये तुर्की इसकी राधानी एंकारा लीरा है एज्राइल येरुसलम न्यू सेकेड है इसकी राधान मुद्रा जॉर्डन अम्मान है इसकी राधानी दीना है इसकी मुद्रा कतर दोहा इसकी राधानी और याल यहां की मुद्रा है कंबोडिया नेहोम पेन है इसकी राधानी है लीयल इसकी मुद्रा है उत्तर कुरिया प्योंग प्यांग बोन इसकी मुद्रा है दच्छड कुरिया सेवल इसकी राधानी है बोन हुनि इसकी मुत्रहे है ठेगाई अब बात कलते हैं हम लो अ कि अध्यम्ट भुब मकॉ टयोनिए अनन मगव है पता का इसकी मुद्रह है जापान पर टोकॉई कि राधानी यहिस मुद्रह क्भुब बिवन्दर शेरी इसको राजधानेयेय कऊ मुद्रा है डालन साइफिर्स निकोशिय है कี राजधानेय कोप्रम याजी पॉक्टोर्याय राजधानेये डालन यांकी मुद्रा है गुआम आदाना मास्कट इसकी राददानी है रियाल यहां की मुद्रा है फिलिपिन्स मनीला है इसकी रादमनी पीसो यहां की मुद्रा है सीरिया दमसिक यहां की राददानी है पाउंड यहां की मुद्रा है साउधी है रियाद यहां की मुद्रा है रियाल यहां की रियाद यहां की राददानी है र कीस्तान है की तस्काध्थ एिसकी राजश्य के ख्री च्च्री सुम्थ एयुद्रा के किस्तान सब्सक्राइए ल्माता is कäre Box है है यहां की मुद्रा हुट पैड़ा एक किस्था ओटर्ट कि के में तुर्कमेनिस्ताम इसकी अस्खाबाद इसकी राध्दानिय मनात यां कि मुद्रा है तो भी का देसों की बात करती है तो तो बात करते हैं अगूल अंगोब है कि इसकी राध्दानिय Assam कि मुद्रा भी जाशनिया Your देनार यहां की मुद्रा है, मारिसस, ओर्ट लुईस यहां की राध्धानिय रुप्या, यहां की मुद्रा है, खिर मुरक्को, मुरक्को की राध्धानिय राबात, देरहमें यहां की मुद्रा है, मुजांबिक, मपूतो यहां की राध्धानिय मीटिकल, यहां की मुद्रा है नामी मिया नामी बिया बिंड होक यहां की राधानी है रेंड यहां की मुद्रा है नाइजर यहां की इसकी राधानी है नियामी मुद्रा है फैंक नाइगीरिया लागोस इसकी राधनी नेरा यांकी मुद्रा है रवांडा किगाली इसकी मुद्रा है किगाली इसकी राधनी है सोरी और फैंक इसकी मुद्रा है सेनेगल डकार इसकी राधनी फैंक यांकी मुद्रा है सोमालिया मोगा दिसु यहांकी राध्ध्दानि है सिलिंग यह ना की मुद्धर Office 4 इसूडान खालतस्तों में की राध्ध्दानि है बात करते हैं मालागाशी आंता नन रिबू यांकि रादानिया फैंक यांकि मुद्रा है ठे मलावी गेवरोन यहां की उत्वत्वा मुद्रा ला 141 गैबरण केम्रून बुरंडी बुरंडो की उत्वा भुजमBẬ यहां की उत्वरण कैंद्री आ 충?". कांगो ब्राजी भिले इसकी उत्वलन द्रा deepest लोग्र मुंद्रा धिद्वas बेनन पोर्ट नोबो यहां की रादानिय फैंक यां grades केवरड़ अजया की रादानिय एसकूडो यां 수форм file retcache taylor जार की रादानिय एन दायर मेनन यंड आज़र आखिठ का की रादानिय यह माली बमाखो यहां की रादानिय फैंक का की मुद्रा मारीतानिया नोग चोट चोट यहां की राध्दानिया वहा यहां की मुद्रा है रियू नियन सेंट डेनेसिस की मुद्र राध्दानिया फेंक यहां की मुद्रा है स्वाजी लेंड गयावन भी गयावनी यहां की राध्दानिया लिलांगी गिनी यहां की मुद्रा है सीरा ल आई रीटिया आज माराह्य दारी थर यहां की मुद्रा लिथोस सो में मसेरु के राध्दानी मी लोटिया की ऑंडरा आफिए बात करते से यव्गांड़े की राद्दानी है मंपाला से यहां की मुद्रा है जांबिया जांबिया की राध्दानी लुक्साका है क्वाचा यहां की मुद्रा है जिंबंबे यहां हरारी इसकी राध्दानी डॉलर यहां की मुद्रा है कांगो लोंगडराज किंसासा यहां की राध्दानी जेरी यहां की मुद्रा है टोगो लोमे यहां की रा ै त्वेहनेरा दरी पाउंड यांगे मुद्रा इत्थी ओंट और आदि च भावावा इसकी राःधानी बिरड इसकी कवुद्रा है गनाा अकरा इसकी राधानी है केडिया है कोकर haha कोनाक के फ्रेंक यहां की राध्दानी फ्रेंक यहां की मुद्रा है कोनाक की राध्दानी केन्या नेरोभी है राध्दानी सिलिंग मुद्रा है लीविया पून है यहां की राध्दानी दीनार यहां की मुद्रा है अब बात करते हैं लाइवेरिया लाइवेरिया की राध्द मुद्रा है गांबिया बंजुल यहां की राध्दानिय दलासी मुद्रा है जिवूती यहां की राध्दानिय फैंक्यां की मुद्रा है मद्द अफीका गड़राजी तुब बंगोई इसकी राध्दानिय फैंक्यां की मुद्रा है बोर्किना असो क्वागा दोगो यहां की राध्धानिये फैंक यहां की मुद्रा है कोमो रोस मरोनी इसकी राध्धानिये फैंक यहां की मुद्रा है कोटे दा आईवरी यामो उसको यहां की राध्धानिये फैंक यहां की मुद्रा है ग्मदरा अब बाधक करते हैं उत्रे हमेगा और करिबियान राद नहीं डाये देशों के बारे में पनामा में पनामा सीटी है यांकि क्या राच्थानी गवाल बोंचता मद्रा है बर्मूरा है इसकी राच्थान है यहां के मद्रा मक्षे PAO Sanjos यहां की मुद्राय गॉल्डद यहां की मुद्राये वेलींच वेलमोपान यहां की राध्धनि है डॉलर मेंचिको मेंच कुछ को मेंच को सिप्राथ तqui राध्धनि पी inexos Radhaj कि दॉमानिका रुसेख यहां कि राध्धानि यार गुरा पाकष इसके राध्धानि यां कि मुद्रा इन्हानि Speak Dis à यहां कि वोंडुरस सीन लपा इसके राध्धानि लिंपी रांख मुद्रा नीदर लेंड आंटी इसकी राधानी गे कि गरेंड़ा सेंटर जवर्ज स्की राधानीं है। डॉलर यहां की मुद्र है। गौते लॉब३ वस्यत्र यहां की राता नियों। डॉलर नहीं फैंक यहांगी मुद्र आर। है। अल शालवाद, नहीं हिराधा नियों। हijn कोलन यहां कि मुद्सा है ग्रिनलेंड नूप तै सेंटे फ्रांस इसकी राथानिये फैंक यांग की मुद्रा है कि एंटी हुआ बर्वर मुड़ा सेंट जोंस इसकी राथानिय धैंदब 3 सेंड लीव सियाक केस्टेज इसकी रातानी है डौलरया की मुद्रा है सांग जूण स्की रातानी है ारकर स्वक्राईन इसकी रातानी हैGold 2016 मुद्रा है बात करते ह lugो दच्छड अफिक साओ दच्छड अमेरिका देशों की ग्राजील साओ पाउ लुइस की राधानिये रियल यहां की मुद्रा है चिली सांतियागो पीसो यहां की मुद्रा है एक्वाडोर कोर्टो यहां की राधानिये सुक्के यहां की मुद्रा है सुरी नाम फ्रा मारिवों यहां की राददानी है गिल्डर यहां की मुद्रा है बेनेजोईला काराकस यहां की राददानी है बुलीवर यहां की मुद्रा है अर्जिंटिना विवनसार्स इसकी राददानी है अर्जिंटिनो यहां की मुद्रा है तिनीदाद बार्टोवेग पूर्ण ऑप्स मैं इसकी राधानी डोलर यां है कि अब बात करते हैं पेरु। पेरु की यह Magic नीज कि मधरा है। कुलंबिया बोगोटा इसकी राधानी पीक्यां कि मुद्रा है। गौहान है जॉष्हट ताउन इसकी राधानी है यहांकि मुद्रा है. परागवे. आसान सयान. यहांकि राथ धाणि गुवआरानी. यहांकि मुद्रा है. रोगवे. मॉंटी बीडिओ यहांकि राथ धाणिये on पी तो Matt Gaker है. अरूबदा अर्यश औरेंगे इस्टेडर्डानी गेल्डर यहांका मुद्रा है बॉलीबिया लबाज यहां की राध्धानी है और बॉलीबियानो यहां की मुद्रा है फ्रेंच गौहाना कुएन्ने यहां की राध्धानी है हिंक यहां की मुद्रा है और भात करते हम लोग यूरोप के बारेнов नियुन रोस की रात्दानि ये मासको अपर पैनलार्णी पिसेत है और उस्ट्ए इसकी वियाना है फियाना सिलींगत की कि मुद्र आर्मेणिया इरेवान हैं यहां कि मुद्रा इरेवान अब बात करते हैं यहां की दिखते हैं पोलेंड है वार्षा जलोतफी नर्वे बॉस्लो हैं कि की राध्दानी वार्लिंग है डियूस मार्क यहां की राध्दानी युनाल युनाल की राध्दानी एंत्यस है डियाच्मा यहां की मुद्रा है हंगरी हंगरी की राध्दानी बोड़ा पेस्ट है फोरिंट यहां की मुद्रा है डैन्मार्ट कोपेन हैं यहां की राध्दानी विलीन यहां की राधानी है लितास यहां की मुद्रा है एस्तोनिया तल्लिन यहां की राधानी है कुन यहां की मुद्रा है स्वीडेंड एस्टॉप हम इसकी राधानी है कोना यहां की मुद्रा है स्वीजलेंड वर्न यहां की राधानी है भैंक यहां की मुद्रा है ग्रेट मार्टा कि मुद्रह स्लोविन्या, लूव कceptions कि यहां कि राध्धनिया, दीनार सर्विया, वیल करेद यहां कि राध्धनिया, दीनार आइसलेड़ दीग फ्य्वाविक यहां कि राद धनी क्यूड़ा यहां कि मुद्र है चेकपड़्रांच प्याग इसकी राद धनी कुरुना यहां कि मुद्रा रोमानिया गोखा रेष्ट है इसकी राद धनी लियू यहां की मुद्रा है, माल्टा, वालेटा है यहां की रादानी, पाउंड यहां की मुद्रा है, लीचे टेन, वादू जी यहां की रादानी, फैंक यहां की मुद्रा है, शान मारीनो, शान मारीनो इसकी रादानी, लीरा यहां की मुद्रा है, बुस्निया, हर्जे, गोवीना, अजर्वेजेत वा इसकी सराव है वुस्वग दिनार यहां की मुद्था है अंडूरा लावीले यहां की राध भीले हैं फैंक और पेंग प्हेस्था हैं अजर बेजनी वाकू की इसकी राध भा Fe gonna मानात असकी मुद्रा है जार्जिया तिविली सी यहां की राध्धानी है लारी यहां की मुद्रा है आयरलेड डबलिंग इसकी राध्धानी है पाउंड यहां की मुद्रा है लवा लकसंबरण लकसंबरण इसकी राध्धानी है फैंक यहां की मुद्रा है वेल्जियम बुर्सल से इसकी फेंक यहां की मुद्रा है, बुल्गारिया, सुभिया राध्धानी है, लेवा यहां की मुद्रा है, अलबानिया, अलबानिया की राध्धानी तेराना है, लेक यहां की मुद्रा है, लात्विया, रीगा यहां की राध्धानी है, रूबल यहां की मुद्रा है, बेलारूस, म कि राद्धानी है दीनार मुद्रा है इटली रोम है इसकी राद्धानी लीरा यहां की मुद्रा है इसलोबाग गड़ रहा है तो व्राथी लिया ली व्राथी इसलावा इसकी राद्धानी ग्राउन इसकी मुद्रा है कि बरतमान में ये देशों ने यरोक मुद्दा की रूम में कि अपनाया है अंगला है उस नियाई देस ऑस नीयाई तिष ओस ढरी देस औस्टेलिया अलाफ़ा यहां की रादानिये, पांग यहां की मुद्रा है, वाना आतु, पोर्ट बीला यहां की रादानिये, वातु यहां की मुद्रा है, क्रियाती, वेरी की यहां की रादानिये, और डॉलर यहां की मुद्रा है, पपुआ निव गिनी, पोर्ट मुरोशी भी है इसकी र नारूयार्न यहां की राधानी २ौवालु फुना पूटि दॉलर यहां की मुद्दा राधानी घ्यान की मुल्च पश्मीस समोगा एपिया की राधानी ताला यहां की मुद्दाय न्यू केली डोणिया नौ मिय eating राधानी ठेंक M मुद्राएब पलाव बिलाव कोडोर इसकी राददाणिया ईसे डॉलर इसका मुद्राएब सोलोमन दूर समोड और यहां की राद्दानिय ईडालर यांकी मुद्राइब अब बात कर लेत gloss applause के भू altitude आविष्ठत की वारे विसके भू आविष्ठत के जिस में समुद्र टत्रेका नहीं पायगर धि कि यह देस्टerap उर से अन्न देशों मंगोलिया लाओस अजर्वेजान पुझवेकिस्तान तुर्कमिनस्तान बुगुटान कजाकिस्तान किर्गिस्तान तजाकिस्तान ठीक एस या में इतना देट है यूरोप की बाद करें तो ओस्टेलिया सोरी ओस्टिया चेक्गराज सिलोवाकिया लगजंबर्ण स्विजलेंड हंगरी मैसोडोनिया सर्विया बेटिकन सिटी बेटिकन सिटी अलगे आर्मिनिया बेलारूस अंडोरा लिच्ची लिंचे इस्टीन मालडोवा अफिरिका की बात करें तो बोस्वाना बुरिंडी लेसोथो मलावी माली नाइजर जेंबंबे दच्छे रोड़े एसिया लुवांडा स्वाजिलेंड यूगांडा जांबिया बुर्कीना फासो रवांडा दच्छे नमेखा की बात तो बोलिविया और पराग में दो देश हैं तो कोल 44 देश हैं ठीक है सबसे बड़ा भू आविष्टेर हैं विए दोल देश एसे एंग इसी आविश्टेष थैसक्ते हों ऑन देश कि रहे हैं जो सव्वंधी पउफ्वाफ आविश्टे ते इन दो देश उ पिराम कोल लीं Olis재 लीखेंग्र विख येश्टिन एवं давma यह चलिए को यह था मारा भिय सुका मौ भात करें भारत के बाइब लूज म करें भारत के परें अगाड़े नंदेख रहे इसके लिए को थेक्ट कि अ